Hello friends, very very good morning. आज हम एक नए चैप्टर से शुरुआत करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है Bank Reconciliation Statement, that is BRS. Okay, ये जो BRS है ना, ये BRS इस टॉपिक से मुझे एक बहुत ही मासूम सा दिखने वाला जो बच्चा रहता है ना, जो अंदर से बहुत शैतान रहता है लेकिन दिखने में बड़ा मासूम रहता है, इस टॉपिक को मैं कंपेयर उस शैतान बच्चे से करता हूं। बड़ा दिखने में बड़ा क्यूट है, बहुत इजी भी है, लेकिन कई बार बहुत बुरी कदर हमको फंसा देता है। एक भी गलती हो गई ना हमारी, प्लस का माइनस या माइनस का प्लस हो गया तो आपका आंसर पूरा का पूरा गलत। और जहां तक एग्जाम की बात करता हूं तो ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक हर बार, क्या बोला मैंने, हर बार कितने मार्क्स का आता है, 10 मार्क्स का। मतलब आप सोच सकते हैं कि ये अकेला टॉपिक आपको 10 मार्क्स दिला देगा। मतलब अगर रेक्टिफिकेशन, उसका भी एवरेज 10 मार्क का था, BRS का भी एवरेज 10 मार्क का है, मतलब ये दोनों टॉपिक अगर आपके सॉलिड हो गए तो 100 में से आपने 20 मार्क्स को स्कोर कर लिया, पक्का है। ओके, BRS बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इस चैप्टर के बारे में चलो हम लोग बात करना स्टार्ट करते हैं। आज BRS का हमारा लेक्चर नंबर 1 है। हेडिंग डालिए जरा, Bank Reconciliation Statement, that is प्यार से क्या बोलेंगे, BRS। प्यार से क्या बोलेंगे, BRS। आ, ये टॉपिक स्टार्ट करने के पहले, वैसे 11th में आपने पढ़ा है, कई लोगों को बहुत अच्छे से बनता था और जिनको नहीं बनता था वो सर पटक लेते थे लेकिन उनसे नहीं बनता था, है ना। तो दोनों टाइप के स्टूडेंट, मतलब ये टॉपिक जो मैंने, मेरा जो एक्सपीरियंस है ना वो क्या है, या तो किसी को बहुत अच्छे से आता है या किसी को नहीं आता। मतलब इसमें बीच की जो लोग रहते हैं ना वो नहीं रहते, आर या पार वाला रहता है, या तो आता है या नहीं आता। तो हम कोशिश करेंगे कि आप हर बच्चों से ये टॉपिक बनना चाहिए। ओके, चलिए BRS आपको मालूम है हर बार हम लोग क्या करते हैं, कोई भी टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो पहले एक बेस बनाते हैं कि आखिर ये है क्या। पहले ये तो समझो BRS होता क्या है, बनता क्यों है, क्यों इस, इसको बनाने की जरूरत है। चलिए समझते हैं BRS के बारे में। ये बेसिकली जो Bank Reconciliation Statement है ना, ये आ, मैं एक एग्जांपल लेता हूं इसको शुरू करने के पहले। जैसे मान लीजिए आ, ये है हमारा Excel educational institution private limited, ठीक है, ये है अपना एक्सेल, ओके। और इधर मैं ले लेता हूँ, ये थोड़ा सा खराब दिखने वाला है, State Bank of India SBI। ये दो अलग अलग लोग हैं, एक्सेल अलग है, बैंक अलग है। और आपको मालूम है अकाउंटिंग हर किसी को करना पड़ेगा, एक्सेल भी अकाउंटिंग करता होगा, बैंक भी अकाउंटिंग करता होगा। तो जो बैंक Reconciliation Statement है ये बेसिकली ये हम लोग मानते हैं ये हमारा बिजनेस है, ओके। अभी हम जो भी सोचेंगे ना, हम इसकी हम इसके हिसाब से सोचेंगे, अपने बिजनेस के हिसाब से। तो एक्सेल अपना नाम है, हम बिजनेस कर रहे हैं। तो BRS जो बनता है ना वो किसके बारे में, ये जो बैंक, ये जो हम लोग हैं, हम लोग बैंक के साथ जो लेन देन करते हैं, हम लोग बैंक के साथ जो ट्रांजेक्शन करते हैं, इससे रिलेटेड मैटर के ऊपर बनता है BRS. मतलब BRS देखते समय, BRS बनाते समय केवल और केवल क्या देखेंगे, हमारा बैंक के साथ जो ट्रांजेक्शन हो रहा है बस इसी को देखना है। तो अब थोड़ा सा मैं और कुछ बात करता हूं। जैसे एक्सेल, हम लोग क्या करते हैं, आपको मालूम है हम लोग कैश बुक बनाते हैं, कुछ याद है आपको? कैश बुक बनाते हैं, और जो कैश बुक होता है उसमें single column, double column, triple column cash book बनती है। पर जब BRS की बात करेंगे ना तो हमको कैश बुक के एक ही कॉलम से मतलब होगा। देखो कॉलम कौन कौन से होते हैं, कैश का, डिस्काउंट का और एक होता है बैंक का, ठीक है ना। और इधर भी किसका होगा, कैश का, डिस्काउंट का और किसका होगा, बैंक का, ओके। जब हम BRS की बात करेंगे तो हमको ये दोनों कॉलम से कोई मतलब नहीं है, कैश बुक के कैश और डिस्काउंट कॉलम से मतलब नहीं है, हमको केवल कौन से मतलब है, हमको केवल बैंक कॉलम से मतलब है। कैश बुक के कौन से कॉलम से मतलब है, बैंक के कॉलम में। अब आपको ये याद होगा कि हम लोग जो कैश बुक बनाते हैं तो हम लोग अपनी बुक में बैंक को डेबिट कब करते हैं और बैंक को क्रेडिट कब करते हैं। तो जब भी हम पैसा जमा करते हैं तो वो, वो क्या होता है, हम बैंक के डेबिट साइड में लिखते हैं। जब आप कैश बुक बनाते हो, कैश बुक का ये जो डेबिट साइड रहता है ना वो कौन सा होता है, रिसीट साइड, और ये वाला कौन सा होता है बोलिए, पेमेंट साइड, है ना। ये होता है रिसीट और ये होता है पेमेंट। मतलब अब मैं केवल अगर बैंक के कॉलम की बात करता हूं तो जब भी पैसा हम बैंक में जमा करते हैं तो हम डेबिट में लिखेंगे, और जब भी हम पैसा विड्रॉ करते हैं, जब भी हम पैसा विड्रॉ करते हैं तो हमारी कैश बुक में किस साइड आता है, बैंक से पैसा निकला तो किस साइड आता है, क्रेडिट साइड आता है। मतलब कुल मिला के इसका मतलब ये हो गया कि अगर, अगर मैं कैश बुक के बैंक कॉलम की बात करता हूं, मैं कैश बुक के बैंक कॉलम की बात करता हूं, तो ये जो डेबिट है और ये क्रेडिट है, तो डेबिट का मतलब क्या होगा, डिपॉजिट। मतलब जब भी हम पैसा बैंक में जमा करते हैं ना तो हम बैंक को डेबिट करते हैं, और जब भी हम पैसा बैंक से निकालते हैं तो बैंक को क्रेडिट करते हैं। इसका मतलब सिंपल ये हो गया। अब ये पूरा खेल, पूरा खेल इसके बारे में है। मतलब ये टॉपिक ना बहुत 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 आसान है, बस लॉजिक को समझना, मेरे मैं जो बोलूंगा ना उसके लॉजिक को समझना, और कोई भी अपन एडवांस बात नहीं करेंगे, एकदम बेसिक बेसिक बात करेंगे आज। देखिए मैंने क्या बोला, अपन जो कैश बुक है, कैश बुक के कौन से कॉलम से मतलब है अभी मेरे को केवल बैंक कॉलम, क्योंकि BRS जो बनता है ना वो बैंकिंग ट्रांजेक्शन के ऊपर है। क्या है हम लोग बात करेंगे अभी। तो मैंने आपको ये बताया कि कैश बुक में जो डेबिट साइड होता है वो कब रिकॉर्ड होता है बैंक कॉलम में, जब आप पैसा बैंक में जमा करते हैं, और क्रेडिट कब होता है, जब बैंक से पैसा निकलता है। तो ये पक्का हो गया, तो ये दिमाग में रहेगा अपने। अच्छा अब चलो एक कुछ बात करते हैं हम लोग। ये Excel है, एसबीआई है। मैंने आपको एक बात क्या बोला कि दोनों एंट्री पास करते हैं। अब एक मेरा क्वेश्चन है, जैसे मान लीजिए कैश, Excel ने क्या किया, कैश डिपॉजिटेड टू बैंक, कोई भी अमाउंट लेते हैं रुपीज टू लाख। Excel ने बैंक में पैसा जमा किया, Excel ने बैंक में पैसा जमा किया, तो आप बताएंगे क्या Excel क्या एंट्री पास करेगा? बोलिए, पैसा बैंक में जमा किया तो Excel एंट्री बनाएगा bank account debit to cash. बच्चों वाली एंट्री आपको अच्छे से मालूम है, bank account debit to cash कितना, दो लाख रुपए, ठीक है। Bank account debit to cash कितना, दो लाख। हाँ चलिए ठीक है जी। अब आप बताइए, अब आप बैंक के बारे में सोचिए, Excel भूल जाओ, अब आप बैंक के बारे में सोचो। ये देखिए ये बैंक है, बैंक भी तो एंट्री पास करता होगा ना। आप बता सकते हैं क्या, जब स्टेट बैंक <clears throat> अच्छा एक काम करता हूं मैं, मैं बैंक की जगह एक नाम लेता हूं स्टेट बैंक, एसबीआई होना ही चाहिए। अगर मेरे बैंक एक से ज्यादा है तो मैं बैंक की जगह उस बैंक का नाम लिखूंगा ना, एक ही बात है, मैं बैंक बोलूं या एसबीआई बोलूं, तो मैं एंट्री अपनी बुक में क्या करूंगा, SBI account debit to cash. अब आप सोचिए, अब आप बैंक बन के सोचो, हमेशा हम जिसकी बुक में एंट्री बनाते हैं ना, हमको बन के सोचना चाहिए। अब आप एसबीआई हो, ठीक है, मैं कौन हूं अभी, मैं क्या सोच रहा हूं, मैं कौन हूं, मैं बैंक हूं, मैं एसबीआई हूं। अब सोचिए मेरे पास जब पैसा आएगा, मेरे पास Excel से पैसा आ रहा है, तो मैं क्या एंट्री बनाऊंगा, एक बैंक क्या एंट्री बनाता होगा, बताएंगे आप, बोलिए क्या एंट्री बनाएगा? बैंक एंट्री बनाएगा, कैश आ रहा है तो कैश को डेबिट करेगा बैंक, और ये पैसा किसने दिया, Excel ने दिया, तो Excel Educational Institution Private Limited को क्रेडिट करेगा कितने से, दो लाख, बराबर है, सीधी सी बात है भाई। चलो ऐसा सोचो, मतलब एक चीज सोचने की या समझने की बात क्या है यहाँ पे आप देख सकते हैं, Excel अपनी बुक में बैंक को डेबिट करता है तो बैंक Excel को अपनी बुक में क्या करता है, क्रेडिट करता है। सही बात भी है, अगर दो आदमी हैं, अलग-अलग लोग हैं, तो दोनों के लिए ट्रांजैक्शन अलग-अलग दिखेगा। जैसे मान लीजिए आपने मेरे को फीस का पेमेंट किया, ठीक है, तो मेरे को कैश मिल रहा है, मेरे लिए इनकम भी है, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो क्या हो गया, आपने कैश पे किया और आपके लिए वो एक्सपेंस है, मतलब मेरे लिए इनकम, आपके लिए एक्सपेंस। मेरे को कैश आ रहा है, आपके पास से कैश आ रहा है, वैसे ही तो ऐसे ही होगा ना। मतलब कभी भी जब दो लोग आपस में डील करते हैं ना, तो अगर एक आदमी दूसरे को डेबिट कर रहा है तो दूसरा आदमी पहले वाले को क्या करेगा, क्रेडिट। बस सेम रूल अप्लाई होगा। मतलब जब, जब हम लोग बैंक को डेबिट करेंगे ना तो बैंक वाला हमको क्या करेगा, क्रेडिट करेगा, ये हमेशा होगा। तो ये, ये बिल्कुल इससे एग्जाम्पल से एक चीज क्लियर हो गई कि जब जब मैं बैंक को डेबिट करूँगा तब तक बैंक मेरे को क्या करेगा, क्रेडिट करेगा। और नेचुरली इसका दूसरा एग्जाम्पल भी ले लो, देखो एक और एग्जाम्पल लेता हूं। हाँ चलिए बताइए, अगर हमने पैसा बैंक से विड्रॉ किया, अगर हमने पैसा बैंक से विड्रॉ किया तो आप बताएँगे एंट्री क्या बनेगा। ये एंट्री नंबर वन हुई, मैं एंट्री नंबर टू लेता हूं, इसको मैं लिखता हूं कैश विड्रॉन, कैश विड्रॉन। बताइए अगर मैंने पैसा बैंक से निकाला, फ्रॉम बैंक, नेचुरली ये क्या बात करें अपन, फ्रॉम बैंक, मैंने पैसा बैंक से निकाला तो मैं एंट्री क्या बनाऊँगा, Excel एंट्री क्या बनाएगा, Excel के पास कैश आ रहा है तो कैश को डेबिट करेगा, और ये पैसा किसने दिया, एसबीआई ने दिया, एसबीआई को क्या करेगा, क्रेडिट करेगा, ठीक है, ये Excel एंट्री बनाएगा। अब बताइए बैंक क्या एंट्री बनाएगा, बैंक, बैंक पैसा दे रहा है Excel को, तो बैंक डेबिट किसको कर देगा, Excel को, तो बैंक Excel को डेबिट कर देगा और टू बैंक के पास से क्या निकला, कैश। अब इंपॉर्टेंट बात क्या देखो आप, हमने एसबीआई को किया क्रेडिट तो एसबीआई ने हमको क्या किया, डेबिट। ये देख सकते हो आप। इसका मतलब मैं ये बोलना चाहता हूं आपको कि हर बिजनेसमैन भी एंट्री पास करता है और बैंक भी एंट्री पास करता है भाई, नहीं तो, तो आप अगर बैंक, अच्छा आपके मन में आ रहा होगा कि बैंक क्यों एंट्री पास करता है, अरे बैंक भी तो एक व्यापारी, एक बिजनेस कर रहा है। अगर बैंक एंट्री नहीं करेगा तो क्या होगा, आपने मान लो आप, आपने दो चार साल तक पैसे जमा करते गए, थोड़े निकालते गए, अचानक बैंक में पहुँच गए और बैंक को क्या बोला, मेरे को दस लाख रुपए दो, मेरा दस लाख रुपए जमा है। तो बैंक के पास भी तो सबूत होना चाहिए ना कि कितना पैसा आपने जमा किया। तो इसलिए बैंक भी आपके बुक, आपकी एंट्री पास करता है। आप जो भी लेन देन करते हो, हम भी एंट्री पास करते हैं और बैंक वाला भी एंट्री पास करता है। तो और एक इंपॉर्टेंट बात क्या होगी, हम जब बैंक को डेबिट करते हैं तो बैंक वाला हमको क्रेडिट करेगा, और हम जब क्रेडिट करेंगे तो बैंक वाला हमको डेबिट करेगा, ठीक है, ओके। हाँ चलिए अब मैं इस इंपॉर्टेंट बात पे आ रहा हूं। BRS बनाते समय हमारा पूरा फोकस होगा कैश बुक, मतलब हमारी बुक, बिजनेसमैन की बुक के बैंक कॉलम और कैश बुक का बैंक कॉलम का डेबिट और क्रेडिट का मतलब पूरा क्लियर कर लो। हम बैंक के <clears throat> हम डेबिट कब लिखते हैं जब पैसा जमा करेंगे, और क्रेडिट कब करते हैं जब पैसा निकलेगा। ओके चलिए अब एक बात बताइए, अब मैं आपको देता हूं पासबुक। ये जो बैंक वाला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, एसबीआई अलग कलर में लिख रहा हूं, एसबीआई। एसबीआई भी अपने बुक में किसका अकाउंट बनाएगा? Excel का अकाउंट बनाएगा, ईआईपीएल्स अकाउंट, ठीक है। अभी जो एसबीआई जो अकाउंट बनाएगा ना, उनका आपने कभी पासबुक दिया होगा, मतलब ये जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है ना, ये अपने हर कस्टमर का अकाउंट बनाता है और अकाउंट बना के उसकी एक कॉपी अपने अकाउंट, अपने क्लाइंट को सबमिट करता है, जिसको हम बोलते हैं पासबुक या बैंक स्टेटमेंट। क्या बोलते हैं? बैंक स्टेटमेंट। मतलब व्हाट इज पासबुक और what is bank statement? Bank अपने जितने भी कस्टमर्स हैं, जैसे Excel बैंक का एक कस्टमर है, तो जितने भी ट्रांजैक्शन Excel के साथ हुए ना, Excel ने पैसा जमा किया निकाला, तो बैंक क्या करता है, समय समय पर उसकी पूरी एंट्री बनाकर Excel को देता है। तो वो जो बुक रहती ना जिसमें बैंक वाला एंट्री बना के दे रहा है, उसको बोलते हैं पासबुक, या उसी को बोलते हैं बैंक स्टेटमेंट। आजकल बैंक स्टेटमेंट का जमाना है, मतलब बैंक क्या करता है, कंप्यूटर से प्रिंट आउट निकाल के दे देता है, उसको क्या बोलते हैं, बैंक स्टेटमेंट। तो पासबुक या बैंक स्टेटमेंट जो वर्ड है ना, इसका मतलब, ये दोनों का मतलब क्या होता है, बैंक की बुक में, बैंक की बुक में हमारा अकाउंट, बैंक की बुक में हमारा अकाउंट, ठीक है। इसका फॉर्मेट मैं बताता हूं कैसे होता है। इसमें एक कॉलम होता है डेट का, इसके बाद एक कॉलम होता है पर्टिकुलर्स का, ठीक है, उसके बाद होता है डेबिट, फिर होता है क्रेडिट, और उसके बाद होता है बैलेंस। ये पासबुक का फॉर्मेट है या बैंक स्टेटमेंट का फॉर्मेट है। देखो हमारी कैश बुक का फॉर्मेट थोड़ा अलग होता है, पर पासबुक का फॉर्मेट थोड़ा सा अलग है, उससे फर्क कुछ नहीं पड़ता, चाहे फॉर्मेट कुछ भी बनाओ, इंपॉर्टेंट है डेबिट और क्रेडिट। तो चलिए अब मेरे को एक बात बताइए, जैसे ये, ये किसका है, पासबुक या बैंक स्टेटमेंट का फॉर्मेट। तो ये जो बैंक वाला जो डेबिट करता है हमको कब करेगा और बैंक वाला हमको क्रेडिट कब करेगा? हम जब भी पैसा विड्रॉ करेंगे तो बैंक वाला हमको डेबिट करेगा, और हम जब भी पैसा जमा करेंगे तो बैंक वाला हमको क्रेडिट करेगा। वापस से सुनिएगा, हम जब पैसा निकालेंगे तो बैंक वाला मतलब स्टेट बैंक हमको डेबिट करेगा, और जब भी हम पैसा बैंक में जमा करेंगे तो बैंक हमको क्रेडिट करेगा। या अब मैं इसी को थोड़ा सा और ये फॉर्मेट को चेंज करता हूं, मतलब जब पासबुक की बात करेंगे, समझिएगा, जैसे कोई भी आपको मालूम है अकाउंट्स में दो ही चीज होती है, चाहे हम लोग मेंटेन करें, बैंक वाला मेंटेन करे, एक होगा डेबिट और एक होगा क्रेडिट। तो आप बताइए पासबुक वह पासबुक Excel को, पासबुक Excel को डेबिट कब करेगा और क्रेडिट कब करेगा? जब, जब Excel से पैसा निकलेगा, जब Excel पैसा निकालेगा, मतलब जब बैंक से पैसा निकलेगा, ठीक है, जब भी Excel का पैसा निकलेगा तो बैंक वाला Excel को डेबिट करेगा, और जब भी Excel पैसा जमा करेगा तो बैंक वाला हमको Excel को क्या करेगा, क्रेडिट करेगा। इसका मतलब आप देखिए, अगेन देखिए, जब हम लोग डेबिट, हम लोग क्रेडिट कब करते हैं? जब पैसा निकलता है। पासबुक में एंट्री उल्टी होती है, एंट्री उल्टी नहीं होती, उसका एंगल बदल जाता है ना। तो और जब हम पैसा जमा करते हैं तो हम अपनी बुक में जिसको डेबिट करते हैं, बैंक वाला उसको क्या करता है, क्रेडिट करता है। तो एक चीज अच्छे से दिमाग में आप बैठा लो कि हमारी कैश बुक में डेबिट का मतलब डिपॉजिट, क्रेडिट का मतलब विड्रॉ, पासबुक में उल्टा चलता है। जब भी पैसा निकलेगा ना हमारा, तो बैंक वाला हमको डेबिट करेगा, और जब हमारा पैसा जमा होगा तो बैंक वाला हमको क्रेडिट करेगा, ठीक है। तो इन दोनों की बुक में एंट्रियां अलग-अलग तरीके से होती है। चलिए, ये हमने बात किया। अब चलिए मैं कुछ एग्जाम्पल लेता हूं आपसे, दोनों के बीच के कुछ ट्रांजैक्शन को हम लोग एनालाइज करते हैं, इसको सीखते हैं, समझते हैं। अ, इसको मैं तीन कॉलम में बनाता हूं। एक में मैं लिखता हूं, लिखते जाएगा मेरे साथ साथ में, transaction, cash book, passbook. Transactions, cash book, passbook. Example ले रहा हूं, ट्रांजैक्शन नंबर वन लिखते जाइएगा, कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक। एकदम बेसिक एग्जांपल है और बड़ी इंपॉर्टेंट है बेस बनाने के लिए। देखो सुनिएगा, हमने पैसा बैंक में जमा किया, ठीक है, तो मान लीजिए, अ, कोई भी डेट लेता हूं, मान लीजिए हमने पैसा जमा किया ट्वेंटियथ अप्रैल। कब जमा किया? बीस अप्रैल। मतलब बीस अप्रैल को मैं बैंक में गया और पैसा जमा करके आ गया। तो कैश बुक में एंट्री कब होगी? बीस तारीख को, क्योंकि आज हमने पैसा जमा किया। अच्छा, पासबुक में एंट्री कब होगी? बीस तारीख को। क्यों बीस तारीख को एंट्री होगी? क्योंकि बैंक को भी उसी दिन मिल गया। भैया आज मैं बीस तारीख को जमा कर रहा हूं तो बैंक को भी आज मिल गया, तो दोनों बुक में एंट्री कब होती है? बीस तारीख को, ठीक है। Second number, cash withdraw, withdrawn from bank. Example लेते हैं बाईस अप्रैल। हमने बाईस अप्रैल को हम बैंक गए, पैसे निकाल कर ले आए, तो कैश बुक में भी एंट्री बाईस तारीख को होगी और पासबुक में भी एंट्री कब होगी? बाईस तारीख को होनी चाहिए, सीधी सी बात है, क्योंकि एक ही दिन पैसा निकल रहा है। हम भी आज हमको पैसा मिल गया, हमने एंट्री कर दी, बैंक से आज पैसा निकल गया, बैंक वाले भी एंट्री पास कर लेगा, ठीक है। मतलब ये दोनों में, ये दोनों ट्रांजेक्शन जो है ना, उसमें दोनों बुक में एंट्री सेम डेट को होती है। लेकिन एक सवाल है, क्या आपको लगता है हर ट्रांजेक्शन की एंट्री दोनों बुक में सेम डेट को होती है?
इसका आंसर है नो। अब मैं कुछ ऐसे एग्जांपल दे रहा हूं जहां पे, जहां पे, अ, दोनों बुक में एंट्री अलग-अलग डेट को होती है और उसी की वजह से दोनों की बुक में डिफरेंस आ सकता है। चलिए एग्जांपल लेते हैं और उसको समझते हैं। एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए आपने मुझे, आपने मुझे, अ, एक चेक दिया, ठीक है, आपने मुझे एक चेक दिया फीस का, तो आपसे मुझे चेक मिला, आप, आप मेरे कस्टमर हो गए समझ लीजिए, कस्टमर ने मुझे चेक दिया और इस चेक को मैंने बैंक में जमा किया, तो लिखता हूं cheque, cheque deposited to bank, cheque deposited to bank on, cheque deposited to bank on twenty seventh April. रुकिएगा, इसके बाद कॉमा करके छोड़िएगा। देखो क्या बात करें हम लोग, हमने, आपने मुझे चेक दिया तो इस चेक को मैंने बैंक को जमा कर दिया। कब जमा किया? 27 तारीख को। तो आपको मालूम है मैं तो क्या करूंगा, जिस दिन मैंने बैंक को चेक दिया ना, मैं अपनी बुक में एंट्री कब कर लूंगा, ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल को मैं एंट्री कर लूंगा। मैंने आज चेक बैंक को दे दिया ना, तो मैं अपनी बुक में एंट्री कब करूंगा, 27 अप्रैल को मैंने एंट्री पास कर दी। लेकिन सवाल है क्या बैंक वाला भी एंट्री 27 अप्रैल को करेगा क्या? मतलब जिस दिन देखिए मैंने बैंक को चेक दिया 27 को, तो बैंक को भी चेक तो मिल गया 27 को, लेकिन क्या बैंक मेरे अकाउंट में पैसा उसी दिन जमा कर लेता है क्या? कभी नहीं करता। क्या होता होगा सोचना, मैं इधर ना थोड़ा सा एक एग्जांपल ले रहा हूं, होता क्या होगा सोचो आप। देखो आ, ये है मिस्टर एक्स, ये है एक्सेल, ठीक है, एक्सेल, आपने, आपने तीस हजार रुपए का एक फीस का चेक दिया एक्सेल को, क्या होता होगा सोचना, ठीक है। अब ये मान लीजिए जो आप है ना, आपका अकाउंट है आईडीबीआई में, ठीक है सर, और एक्सेल का अकाउंट किस कहाँ पे है, एसबीआई में। मैंने एग्जांपल क्या लिया कि, आ, आपने मेरे को चेक दिया, आपने मेरे को चेक दिया 27 तारीख को, तो मैंने 27 तारीख को इस चेक को किसको दे दिया, एसबीआई को, ठीक है। अब क्या होता होगा, अभी जो एसबीआई है ना, ये किसके पास जाएगा, आपके बैंक में, आईडीबीआई में जाएगा। तो कई बार क्या होता है, 2 4 5 6 दिन का हो सकता है कि आईडीबीआई बैंक मान लीजिए कोई दूसरी सिटी में है, <clears throat> आप कहीं दूसरी सिटी में रहते हो तो, अ, टाइम लग सकता है। तो हो सकता है कि एसबीआई ने क्या किया होगा, इस चेक को आपकी बैंक को दिया आईडीबीआई को, और आपकी बैंक से पैसा लेकर ये 2 मई को आया। कब आ रहा है, 2 मई को। मतलब एसबीआई को पैसा कब मिला आईडीबीआई से, 2 मई को। तो एसबीआई अपने बुक में एंट्री कब पास करेगा, 2 मई को। इसको बोलते हैं जिस दिन पैसा क्या हुआ, कलेक्ट हुआ, जिस दिन चेक क्या हुआ, कलेक्ट हुआ, चेक मिला नहीं, जिस दिन चेक का पैसा कलेक्ट हुआ, या इसी को बोलते हैं जिस दिन चेक क्लियर हुआ। क्या बोलते हैं, जिस दिन चेक क्लियर हुआ। तो देखिए एक्सेल एंट्री कब बना दी थी हमने, अपनी बुक में एंट्री कब बना दी थी, 27 अप्रैल को। हमने एंट्री कर दी, बैंक को डेबिट कर दिया 27 अप्रैल को, लेकिन बैंक ने हमको क्रेडिट किया। हम जब पैसा जमा होता है तो क्या बैंक वाला हमको क्या करता है, क्रेडिट करता है।
बैंक वाला हमको क्रेडिट कब करता है? जिस दिन पैसा बैंक को एक्चुअल में मिलेगा। तो एक्चुअल में पैसा कब मिला? दो मई को, क्योंकि पैसा कलेक्ट करने में टाइम लगता है ना। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए मैं वापस यहाँ पे क्वेश्चन में आता हूँ। मैंने क्या लिखा? Cheque deposited to bank on 27 अप्रैल। मैंने 27 अप्रैल को चेक बैंक को दे दिया। आगे लिखता हूँ कॉमा चेक, शॉर्ट में लिख रहा हूँ C H, cleared oblique collected, collected on second May. तो मैंने एंट्री पास कर दी 27 अप्रैल को, लेकिन वो जो पासबुक है, पासबुक में एंट्री कब होगी? यही एंट्री बनेगी सेकेंड मई को। कब बनेगी? सेकेंड मई को एंट्री बनेगी, जिस दिन पैसा कलेक्ट हुआ या जिस दिन वो चेक क्लियर हुआ, ठीक है। मतलब दोनों की बुक में क्या आ गई देखो आप, अलग-अलग डेट में एंट्री बन रही है, एंट्री दोनों करें लेकिन दोनों की डेट अलग-अलग है, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं और मतलब 4th नंबर के ऊपर बात करते हैं। लिखिए cheque issued, cheque issued on twenty ninth April, cheque issued on twenty ninth April. आ, कुछ भी एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए मेरा इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, Excel में इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, तो हमने 29 अप्रैल को एक चेक काट के इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को दे दिया। सोचना, ये देखो इस बार क्या हुआ, ये Excel है, ये कौन है, बिजली विभाग, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट या इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस, ठीक है। तो हमने इलेक्ट्रिसिटी, अगेन हमारा बैंक है एसबीआई, ठीक है, इसका बैंक अपन ले लेते हैं आईसीआईसीआई मान लेते हैं, ठीक है। तो अब Excel ने इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को आ, कौन से दिन दिया, 29 अप्रैल को। तो 29 अप्रैल को हमने चेक दे दिया। तो हम जैसे ही चेक देते ना, तो हम लोग तो आज एंट्री बना लेंगे ना भाई, एसबीआई Excel एंट्री कब बनाएगा, जैसे ही चेक इशू कर देगा। तो हमने एंट्री पास कर दी, मतलब यहाँ पे मैं लिखता हूँ हम लोग एंट्री कब बनाएँगे, 29 अप्रैल। जैसे ही मैंने चेक किसी को इशू किया, जारी किया, तो मैं तो एंट्री 29 तारीख को बना लूँगा। लेकिन अब जरा सोचिए क्या हुआ, अब इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के पास चेक आ गया, वो चेक आईसीआईसीआई बैंक को देगा, अपने अपने बैंक को देगा। फिर जो आईसीआईसीआई बैंक है वो मेरे बैंक Excel के बैंक में आएगा, ठीक है। इसको बोलते हैं आईसीआईसीआई ने मान लीजिए जो चेक है ना, ये चेक प्रेजेंट किया, presented to SBI on on first May. सोचिए क्या हुआ, हमने 29 अप्रैल को, 29 अप्रैल को हमने इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को चेक दे दिया। अब जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट उसने क्या किया, वो अपने बैंक को चेक देगा कि जाओ कलेक्ट करके लेके आओ। तो आ, उसने एक दो दिन डिले दिया, तो आईसीआईसीआई हमारे एसबीआई में कब आया, 1 मई को। तो 1 मई को क्या हुआ, 1 मई को एसबीआई ने हमारे अकाउंट से पैसे निकाले।
पैसे क्या किया है, पैसे, पैसे क्या किए, निकाल कर किसको दे दिया, withdrawal and given to, given to ICICI. इसका मतलब क्या हुआ, हमारे बैंक से पैसा कब निकला, एसबीआई से, एसबीआई ने पैसा कब दिया हमारे बदले में, 1 मई को। तो एसबीआई हमारे बुक में एंट्री कब पास करेगा, अपनी बुक में एंट्री कब पास करेगा, 1 मई को। अरे एसबीआई के पास से जब पैसा जाएगा तभी तो एंट्री पास करेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये मैं लिख रहा हूं, ये, ये मैंने आपको बताया अलग अलग डेट हो सकता है। मतलब हमने एक्सेल एंट्री पास कर दिया 29 अप्रैल को, जबकि एसबीआई ने एंट्री कब पास किया, एसबीआई ने एंट्री पास किया अपने यहाँ 1 मई को। तो इसी को मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ये देखिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे cheque issued on 29 अप्रैल, ठीक है, cheque issued on 29 April comma presented, इसी को बोलते हैं presented for payment, presented for payment on 1 May. लेकिन हमारे बैंक के पास पेमेंट के लिए प्रेजेंट कब हुआ, 1 मई को पेमेंट के लिए प्रेजेंट हुआ ना। तो ये जो एसबीआई पासबुक है, हमारे पासबुक में एंट्री कब होगी, 1 मई को, क्योंकि बैंक ने पैसा कब दिया, 1 मई को। समझ रहे हैं आप? मतलब देखिए यहाँ पर भी क्या हो गया, दोनों के बुक में डिफरेंस आ गया। अब एक, एक सवाल और आता है, ये दोनों में आप देख रहे होंगे कि हमारे बैंक में एंट्री पहले हो रही है, हमारे बैंक में सॉरी हमारी जो कैश बुक है उसमें एंट्री पहले हो रही है और पासबुक में एंट्री बाद में हो रही है, इसको बोलते हैं लेटर। हमारे बुक में एंट्री पहले हो रही है और पासबुक में एंट्री बाद में हो रही है। लेकिन क्या हर बार ऐसा ही होता है क्या? क्या हर बार ऐसा ही होता है कि, कि हम लोग पहले एंट्री बनाते हैं फिर बैंक में एंट्री बाद में होती है? चलो कुछ और एग्जांपल लेते हैं। पांचवा नंबर एग्जांपल लीजिए, 5th नंबर। आ, हम लोग बैंक से बहुत सारे काम कराते हैं, तो बैंक क्या करता है, महीने में एक बार हमसे कमीशन या हमारे से चार्ज लेता है। मान लो अप्रैल मंथ में मैंने बैंक से, आ, मान लीजिए 5 लाख रुपए का कुछ सर्विसेज लिया और बैंक ने मेरे को, मेरे, मेरे को 500 रुपए, उनके पूरे, अ, चार्ज होते हैं कि कितना चार्ज लगेगा, तो बैंक ने मेरे ऊपर 500 रुपए का चार्ज लगाया। तो चार्ज लगाया मतलब क्या होता है, बैंक मेरे को फोन करके थोड़ी बोलता है कि सर 500 रुपए चार्ज लगा रहा हूं। बैंक क्या करता है, मेरे अकाउंट से पैसा निकाल लेगा 500 रुपए। तो बैंक वाले ने एंट्री पास कर दी 30 अप्रैल को। बैंक वाला हर महीने के आखिरी में नॉर्मली लगा लेता है, जो भी चार्ज वार्ज लेना है ना वो लगा लेता है, और हमको बताता भी नहीं है क्योंकि वो तो फिक्स है ना। शुरू में जब अपन बैंक के साथ अकाउंट ओपन करते हैं तो बैंक बता देता है कि ये काम करोगे तो इतना चार्ज लगेगा, तो उसके हिसाब से बैंक लगा रहा है चार्ज। हमने काम कराया, चार्ज लगा लेते हैं, मोल भाव तो होता नहीं है बैंक में कि थोड़ा कम ले लो ना, ये तो होता नहीं है। तो 30 अप्रैल को क्या हुआ, बैंक ने चार्ज लगा दिया, पर हमको तो पता ही नहीं था, हम मतलब Excel, हमको तो पता ही नहीं कि बैंक ने चार्ज कितना रुपए लगाया। हमको कब पता चलेगा? जब मेरे पास पासबुक आई। बैंक वाला हर महीने के आखिरी में बैंक स्टेटमेंट देता है, पासबुक देता है, या हम लोग ले लेते हैं जाके। तो जब मेरे को, और मैं मान लीजिए मैं सात मई को गया, मैं बैंक के पास कब गया? सात मई को कि मेरे को थोड़ा अपना स्टेटमेंट दो। तो बैंक ने सात मई का जब मैं, मैंने सात मई को जब देखा, तीस अप्रैल तक का जो हिसाब बैंक ने मुझे दिया वो मुझे कब मिला? सात मई को। तो सात मई को जब मैंने देखा तो मुझे पता चला कि बैंक ने मेरे मेरे ऊपर पांच सौ रुपए का चार्ज लगाया, तो मुझे पता चला सात मई को। तो मैं एंट्री कब पास करूंगा अपनी बुक में? सात मई को। अरे बैंक चार्ज मेरा खर्चा है, मुझे रिकॉर्ड तो करना पड़ेगा ना, तो मुझे पता नहीं था इसलिए रिकॉर्ड नहीं किया, तो अब मैं रिकॉर्ड करूंगा। तो बैंक वाला, मैं एंट्री कब पास करूंगा? सेवेंथ मई को। ओके, चलिए और एग्जांपल लेते हैं। EMI paid by bank as per standing order, as per standing order. ये क्या होता है भाई? ईएमआई आपको मालूम है, हम मान लीजिए हमने ये जो बिल्डिंग बनाई है उसके लिए हमने बैंक से लोन लिया था। तो हमने जब लोन लिया तो हमने बैंक को शुरू में इंस्ट्रक्शन दे दिया था कि हर महीने हमारे अकाउंट से पैसे निकाल निकाल के आप ईएमआई का पेमेंट करते जाओ। तो बैंक क्या करता है? लोन का पेमेंट करते रहता है। हम एक बार बोल चुके हैं तो बैंक बार बार नहीं पूछेगा, हर बार बैंक पेमेंट करते आएगा। तो मान लीजिए बैंक <clears throat> हर महीने के 28 तारीख को हमारे अकाउंट से पैसा निकाल के दे देता है, जिससे हमने लोन लिया उसको दे देता है। तो बैंक ने पैसा हमारे अकाउंट से कब निकाला? 28 अप्रैल को। तो बैंक ने तो बैंक ने तो पैसा निकाल के दे दिया और एंट्री पास कर दी। लेकिन कई बार क्या होता है मालूम, हम ही लोग भूल जाते हैं, क्योंकि हमारे पास से पैसा नहीं निकल रहा ना, पैसा हमारे बदले में कौन दे रहा है? बैंक। तो हम लोग भूल जाते हैं कि बैंक ने ईएमआई का पेमेंट किया होगा। हमको पता, पता कब चलता है? जब 30 अप्रैल खत्म होता है, जब हम दो चार पांच दिन बाद बैंक में जाके बैंक स्टेटमेंट निकालते हैं, तब पता चलता है कि बैंक ने हमारे बदले में लोन चुकाया, ईएमआई चुकाई। तो मान लीजिए मेरे को पता चल रहा है चार मई को, चार मई को, तो मैं इसकी एंट्री कब पास करूंगा? चार मई को। सीधी बात है ना, जब मेरे को मालूम चलेगा तभी तो मैं एंट्री पास कर पाऊंगा, ठीक है। तो कुल मिला के आप देख सकते हो यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे पहले एंट्री पास हो रही है बैंक में और उसके बाद एंट्री पास हो रही है हमारे बुक में। मतलब कुल मिला के मैं ये बोलना चाहता हूं, ऐसा कहीं कोई रूल नहीं है कि पहले एंट्री किसकी बुक में होगा। कुछ ट्रांजैक्शन हमारे बुक में पहले हो जाते हैं, बैंक की बुक में बाद में होते हैं, और कुछ ट्रांजैक्शन बैंक की बुक में पहले होते हैं और हमारे बुक में बाद में होते हैं। अब एक चीज सोचिएगा, एक, एक सोचने वाली बात क्या है यहाँ पे, ये देखिए, अगर ये हमारी कैश बुक है, ये पासबुक है, अब मैंने एक चीज तो आपको क्लियर कर दी कि दोनों बुक में डेट में डिफरेंस आता है। अब क्या होता है, जो बिजनेसमैन होता है ना, वो मान लीजिए हम ये चाहते होंगे ना कि हमारे बुक के ट्रांजैक्शन को बैंक के ट्रांजैक्शन के साथ मिलाया जाए, कहीं हमसे तो गलती नहीं हो गई या बैंक से तो गलती नहीं हो गई। तो हम लोग क्या करते होंगे, सोचना, जैसे ये हमारी कैश बुक है और ये हमारी पासबुक है, ये बैंक की पासबुक है, ठीक है। अब अप्रैल मंथ, ये मैं अप्रैल मंथ की बात कर रहा हूं। नॉर्मली क्या होता है, सुन, सुनना, नॉर्मली जो बिजनेसमैन है तो होता है ना, ये हर महीने हर महीने अपनी कैश बुक के, कैश बुक का मतलब कैश कॉलम नहीं, कौन से कॉलम की बात हो रही है, बैंक कॉलम है ना, बैंक कॉलम, केवल केवल अपने को बैंक से मतलब है। तो बिजनेसमैन क्या करता है, हर महीने अपनी बुक के ट्रांजेक्शन को पासबुक के ट्रांजेक्शन से मैच करता है, मिलाता है कि पूरी एंट्रियां बराबर है कि नहीं। अब मैं कुछ एग्जांपल लेता हूं, जैसे मान लीजिए हमारे डेबिट में दिख रहा है दो लाख, एक लाख रुपए, इधर एक आ गया दो लाख रुपए, इधर एक आ गया तीन लाख रुपए, इधर क्रेडिट में मैं लेता हूँ मान लीजिए पचास हजार रुपए, इधर आ गया एक लाख पचास हजार रुपए, इसके बाद आ गया अस्सी हजार रुपए और फिर एक, एक आ गया बीस हजार रुपए। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, ये डेबिट का मतलब क्या होता है, डिपॉजिट, ठीक है ना, ये ध्यान रखना हमेशा। और हमारे बुक का क्रेडिट का मतलब क्या होता है, विड्रॉ, ये क्या होता है, विड्रॉ, ठीक है। आ, तो मतलब हमने अप्रैल मंथ में इतना पैसा जमा किया, इतना पैसा निकाला। तो जरा बताइए हमारे बुक में, मतलब हमारी कैश बुक में बैंक बैलेंस कितना दिखेगा। देखो टोटल कर लो, सिक्स लाख रुपीज हमने जमा किया और विड्रॉ कितना किया, टोटल कीजिए जरा, दो लाख तीन लाख, तीन लाख रुपए हमने विड्रॉ किया, तो बैलेंस कितना है, तीन लाख। मतलब तीस अप्रैल के दिन, तीस अप्रैल के दिन हमारे बुक में डिफरेंस, हमारे बुक में बैलेंस कितना आ रहा है, तीन लाख रुपए। तीस अप्रैल के दिन हमारे बुक में बैंक बैलेंस कितना आ रहा है, तीन लाख रुपए। मतलब हमारा बुक ये बता रहा है कि हमारा बैंक में तीन लाख रुपए जमा है, ठीक है। अब ये जितने ट्रांजेक्शन हमने रिकॉर्ड किए हैं, देखो बैंक ने क्या किया, एग्जांपल ले रहा हूं आपको। एक बात तो मालूम है, हमारी बुक में जो डेबिट दिखेगा बैंक में कहां दिखेगा, क्रेडिट साइड, और हमारे में जो क्रेडिट में दिखेगा वो बैंक के पासबुक में कहां पर दिखेगा, डेबिट में। तो अब मैं आपको अप्रैल मंथ का पासबुक दिखा रहा हूं। पहले मैंने आपको अप्रैल मंथ का कैश बुक दिखाया, अब मैं आपको अप्रैल मंथ का क्या दिखा रहा हूं, पासबुक। चलो चलो पासबुक में मैं अमाउंट लिख रहा हूं वन लाख टू लाख, इधर मैं लिखता हूं three lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand. बस रुक जाओ।
पासबुक में अप्रैल मंथ में बस इतने ट्रांजैक्शन हुए हैं। तो पासबुक का बैलेंस देखिए जरा क्या आ रहा है तीस अप्रैल को, तीस अप्रैल को बैलेंस क्या आ रहा है, इनका टोटल हो गया अगेन सिक्स लाख, इनका टोटल हो गया दो लाख, छह लाख में दो लाख माइनस कर दो तो कितना हो गया चार लाख। अब जरा समझिए क्या हो रहा है, ये कब है तीस अप्रैल, मतलब तीस अप्रैल के दिन कैश बुक हमारी बुक में कितना बैलेंस दिख रहा है तीन लाख रुपए, हमारे हिसाब से तीन लाख रुपए जमा है, लेकिन जब पासबुक देख रहे हैं तो कितना रुपए जमा दिख रहा है चार लाख रुपए। मतलब एक ही दिन में दोनों बुक में क्या हो गया, डिफरेंस आ गया। तो एक सवाल है, क्या आप पता नहीं करना चाहोगे कि डिफरेंस क्यों है? बिल्कुल भाई, आप, आप देखोगे ना कि एक लाख रुपए का डिफरेंस आया तो आया क्यों, तो एक लाख रुपए का डिफरेंस किस वजह से आया, इसको जांचने के लिए, इसको पता करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो आप, हमने दोनों बुक के बैलेंस को मिलाया होगा। कैसे, देखो प्रैक्टिकल विजन दे रहा हूं ना, होता क्या है, अब मैं आपको प्रैक्टिकल बता रहा हूं। एक लाख का डिफरेंस आ गया, ठीक है। अब व्यापारी करता क्या, देखो आप, व्यापारी हर मंथ में, हर मंथ के आखिरी में क्या करेगा मालूम आपको, एक तरफ रखिएगा कैश बुक, एक तरफ रखिएगा पासबुक, एक तरफ रखिएगा कैश बुक और दूसरी तरफ क्या रखिएगा पासबुक। ओके, अब कैसे मिलाता देखो आप, ये देखा एक लाख, हमारे कैश बुक का डेबिट को कहां देखेगा, कहां देखिएगा बोलो, पासबुक की क्रेडिट में, एक लाख एक लाख, ओके। दो लाख की एंट्री हमने भी कर ली, दो लाख की एंट्री उसने भी कर ली, ओके। तीन लाख की एंट्री हमने भी कर ली, तीन लाख की एंट्री उसने भी कर ली, ओके। मतलब हमारा बुक का डेबिट पासबुक में क्रेडिट में हो गया, मतलब बिल्कुल पूरी एंट्री दोनों में बुक में हो गई। अब हम इधर मिलाते हैं, ये पचास हजार हमने एंट्री पास कर दी, पासबुक में डेबिट हो गया, मतलब दोनों ने एंट्री पास कर दी। अप्रैल मंथ में एक लाख पचास हजार, एक लाख पचास हजार दोनों में एंट्री हो गई। जब ये दोनों ट्रांजेक्शन है, ये दोनों ट्रांजेक्शन देखो हमारे बुक में एंट्री हो गई, पासबुक में एंट्री नहीं हुई, इसी की वजह से एक लाख रुपए का डिफरेंस आ रहा है। एट्टी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड डिफरेंस कितने का हो गया, एक लाख रुपए। तो बिजनेसमैन क्या चाहता है कि, अ, जो ये जो अस्सी हजार और बीस हजार का डिफरेंस है ना, ये लिख के रख लेता है, एक, एक स्टेटमेंट बनाता है, उसमें लिख के रख लेता है कि मेरे बुक में तीन लाख है, पासबुक में चार लाख रुपए, इन दोनों के बीच में दो, दो डिफरेंस है, इसको लिख के रख लेता हूं ताकि याद रहेगा भाई मेरे को, नहीं तो मई महीना जब खत्म होगा फिर मैं BRS बनाऊंगा, तो मेरे को पता रहना चाहिए ना कि अस्सी हजार बीस हजार रुपए बाद में बैंक में एंट्री हुई कि नहीं हुई। तो क्या करता है, लिख लेता है। वो इस चीज को याद करने के लिए क्या करता है, एक स्टेटमेंट बनाता है। अब वो इसी को हम क्या बोलते हैं, BRS। क्या बोलते हैं, BRS। मतलब अब वो क्या करेगा, अब वो, वो जो बिजनेसमैन है वो क्या करेगा, वो लिखेगा BRS bank reconciliation statement. Cash book को बैंक से मिला रहा है, BRS कब का बना रहा है, एज ऑन थर्टीएथ अप्रैल, वो तीस अप्रैल का बना रहा है, वो तीस अप्रैल का BRS बना रहा है। और BRS में वो कैसे करता है मालूम आपको, वो, वो लिखेगा debit balance as per cash book, debit balance as per cash book, कितना बैलेंस था कैश बुक के हिसाब से? तीन लाख। तो वो लिखता है कि आ, कैश बुक में बैलेंस दिख रहा था तीन लाख रुपए और फिर आपको मालूम है अस्सी हजार रुपए एक है जो डिफरेंस है और दूसरा बीस हजार है, मतलब जिसकी वजह से डिफरेंस आता है दोनों बुक में, जिस जिसकी वजह से डिफरेंस आता है, और डिफरेंस किसकी वजह से आएगा, जो एक बुक में रिकॉर्ड हो गया दूसरे बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ, उसी की वजह से तो डिफरेंस आ रहा है ना। तो उसको वो क्या करता है, उसको वो प्लस माइनस करता है। उसको क्या करता है, ये जो डिफरेंस है ना, डिफरेंस को प्लस करता है या माइनस करता है, और प्लस माइनस करने के बाद ये जो चार लाख रुपए आ गया ना, ये क्या आ गया, balance, credit balance as per, as per passbook. ये अपने आप बना के रखता है, इसी को बोलते हैं BRS. मतलब इसका पर्पस समझो ना क्या हुआ, उसको याद रहेगा कि पिछले महीने जब मैंने, पिछले महीने जो तीन लाख और चार लाख रुपए में मेरी बुक में तीन लाख आ रहा था, उसकी बुक में चार लाख क्यों, क्यों? तो BRS क्यों का जवाब देता है कि डिफरेंस आखिर क्यों आ रहा था। तो BRS देखेगा ना तो उसको याद आएगा कि अच्छा अच्छा एटी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड की एंट्री मैंने कर लिया था, लेकिन बैंक में एंट्री पास नहीं हुई थी, उसकी वजह से क्या आ रहा था, डिफरेंस आ रहा था। तो एक तरीके से ना ये वर्किंग नोट है, वो अपने पास बना के रख लेता है ताकि आगे फ्यूचर में उसको रेफरेंस लेने में उसको इजी रहेगा, आगे पता रहेगा कि दोनों, ये दोनों पासबुक में फिर एंट्री हो रही कि नहीं हो रही है, तो उसको ट्रैक रिकॉर्ड करने में उसको हेल्प मिलती है। ओके, तो ये इस वजह से बनता है BRS. नेचुरली अगर आप आ, बताइए मेरे को, जैसे अगर पासबुक में भी एंट्री पूरी हो जाती, मतलब जो एटी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड है, हमने एंट्री पास कर दी, बैंक ने भी एंट्री कर दी, तो हमारी बुक में भी तीन लाख का बैलेंस आएगा, पासबुक में भी तीन लाख आएगा, तो यहाँ पे BRS बनेगा क्या? नहीं बनेगा। BRS कब बनता है? जब दोनों बुक में डिफरेंस आ जाए, दोनों बुक में क्या बन जाए, डिफरेंस आ जाए। तो हम BRS बनाने का मतलब हो गया, हम BRS के द्वारा एक बुक से दूसरे बुक में पहुँचते हैं और बीच में डिफरेंस लिखते हैं कि इनकी वजह से ये डिफरेंस आ रहा है। अब आपको पूरे BRS में क्या करना है मालूम आपको? अब आपको पूरा BRS में करना क्या है, आपको एक बुक से शुरुआत करना है। क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा कैश बुक या पासबुक, दो ही बुक होती है, एक बुक से शुरुआत करना है। फिर आपको ना क्वेश्चन में दिया रहेगा कि इसकी वजह से डिफरेंस आया, इसकी वजह से, तो उन सबको क्या करना है, प्लस माइनस, और प्लस माइनस करने के बाद आपको दूसरी बुक तक पहुँचना है। ठीक है, कैश बुक से स्टार्ट करेंगे तो प्लस माइनस करके पासबुक तक पहुँचेंगे, पासबुक से स्टार्ट करेंगे तो प्लस माइनस करके कैश बुक तक पहुँचेंगे। तो ये होता है BRS। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आपको थोड़ा सा याद होगा ये, हाँ यहाँ पे जो मैंने अभी बताया आपको, ये तीन लाख रुपए का क्या निकला, बैलेंस निकला। तीन लाख रुपए का क्या निकला, बैलेंस। कुछ याद आ रहा है आपको बैलेंस कैसे निकालते थे?
लेजर याद है ना आपको? ये तीन लाख का बैलेंस का मतलब क्या हुआ? डेबिट का टोटल है छह लाख रुपए, ये देखिए, और क्रेडिट का टोटल है तीन लाख रुपए, तो दोनों का डिफरेंस कितना हुआ? तीन लाख। अब जो, जो बैलेंस, इसी को बोलते हैं बैलेंस, तीन लाख रुपए का बैलेंस है। बैलेंस दो टाइप का होता था, डेबिट और क्रेडिट, डेबिट बैलेंस या क्रेडिट बैलेंस। तो ये तीन लाख रुपए का बैलेंस कौन सा बैलेंस है बोलिए, कौन सा बैलेंस होता है? Debit balance. कुछ याद है डेबिट बैलेंस का मतलब क्या होता था? जिधर का पलड़ा भारी है वो बैलेंस है। डेबिट का टोटल छह लाख है, यहाँ पे ज्यादा है तो उस केस में बैलेंस भी क्या कहलाएगा? डेबिट बैलेंस, ठीक है। तो अब मैं कुछ और बातें आपको लिखने वाला हूं, नोट कीजिएगा। आपको मालूम है कि हर बिजनेसमैन बैंक का बैलेंस निकालता है, तो लिखिएगा यहाँ पे कैश बुक, कैश बुक का डेबिट बैलेंस वर्ड अगर आता है, कोई भी क्वेश्चन जब हम स्टार्ट करेंगे ना तो आपको दिया रहेगा कि कैश बुक का डेबिट बैलेंस है कि क्रेडिट बैलेंस है। तो कैश बुक का डेबिट बैलेंस का मतलब क्या हो गया? अपना पैसा बैंक में जमा है, डिपॉजिट, हमारा पैसा बैंक में जमा है हमारे बुक में। अच्छा, कैश बुक का मतलब यहाँ पे क्या है, मैं बार बार बता रहा हूँ, बैंक कॉलम की बात करें केवल, तो बैंक कॉलम का डेबिट बैलेंस का मतलब क्या हो गया? एसेट। और डिपॉजिट क्या होती है हमारे लिए? एसेट है नेचुरली। डिपॉजिट का मतलब क्या हो गया? एसेट। एसेट का डेबिट बैलेंस होता है ना, या इसी को एक नाम और लिखते हैं, नोट कीजिएगा, डिपॉजिट बोलते हैं, या इसी को एक नाम होता है फेवरेबल बैलेंस। क्या नाम होता है? Favourable balance. अरे अगर पैसा मेरा बैंक में जमा है तो मेरे लिए फेवरेबल है ना, पैसा जमा है तो फेवरेबल है, तो डेबिट बैलेंस को क्या बोलते हैं? फेवरेबल बैलेंस, कैश बुक है, ठीक है। अच्छा, या फिर कैश बुक का क्या हो सकता है? Credit balance. अच्छा, आपके दिमाग में भी होगा क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्या? क्रेडिट का टोटल ज्यादा, और क्रेडिट में क्या लिखते हैं? पेमेंट। याद है ना आपको, कैश बुक के क्रेडिट में क्या लिखते हैं? पेमेंट, और डेबिट में क्या लिखते हैं? रिसीट। तो अगर क्रेडिट ज्यादा है मतलब पेमेंट ज्यादा है, तो नेचुरली वो क्या रहेगा? ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट। क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्या? ओवरड्राफ्ट। और ओवरड्राफ्ट हमारे लिए क्या होती है? लायबिलिटी। क्या? अच्छा, ओवरड्राफ्ट है, मान लीजिए क्रेडिट बैलेंस है, तीस अप्रैल को क्रेडिट बैलेंस है कैश बुक में, तो ये हमारे लिए फेवरेबल है क्या? नहीं, लोन फेवरेबल नहीं होता, तो इसको क्या बोलते हैं? Unfavourable, unfavourable balance, unfavourable balance. तो मैंने आपको पहली बात बताई कि जो कैश बुक होती है ना, कैश बुक के डेबिट बैलेंस का मतलब होता है पैसा जमा है, डिपॉजिट, और कैश बुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब होता है ओवरड्राफ्ट, ठीक है। चलिए अब दूसरी बात करते हैं, दो बुक, BRS मतलब दो बुक, एक कैश बुक, दूसरा पासबुक। पासबुक का एक नाम और क्या होता है? बैंक स्टेटमेंट। क्या नाम होता है? Bank statement. तो अब मैं बात करता हूं पासबुक के बारे में। ये जो हमारी पासबुक है, है ना, पासबुक का डेबिट बैलेंस का मतलब क्या होगा और पासबुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्या होगा।
अब आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, आपको अच्छे से मालूम है कैश बुक और पासबुक उल्टे होते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, कैश बुक के डेबिट बैलेंस का मतलब डिपॉजिट था और कैश बुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब ओवरड्राफ्ट है। तो पासबुक के डेबिट बैलेंस का मतलब क्या होगा? पासबुक के डेबिट बैलेंस का मतलब होता है ओवरड्राफ्ट, और ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या हो गया? अनफेवरेबल। अगर हमको पासबुक पे ली, उसमें हमारा हमारा डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस मतलब क्या हो गया, हमने ज्यादा पैसा निकाल लिया है तो अनफेवरेबल है। और पासबुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्या होता है? डिपॉजिट, हमारा पैसा बैंक में जमा है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं? फेवरेबल। लिखिएगा, सब चीज लिख लेना। अब हम लोग BRS की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, देख लो। और बार बार एक बात को दोहराऊँगा मैं, भूलना मत, कैश बुक का डेबिट बैलेंस, कैश बुक और पासबुक दोनों में एंट्रियाँ उल्टी होती है, मालूम है। हम जिसको डेबिट करते हैं बैंक वाला क्रेडिट करेगा, हम भी सही है बैंक भी सही है, गलत कुछ नहीं है। हम जिसको क्रेडिट करते हैं बैंक वाला हमको डेबिट करता है, तो इसलिए हमारे बुक में डेबिट बैलेंस का मतलब पासबुक में क्रेडिट बैलेंस, और हमारे बुक में क्रेडिट बैलेंस का मतलब पासबुक में डेबिट बैलेंस। ओके, ये पूरे BRS में ये रिपीट होने वाला है, तो ये बैलेंसेस को दिमाग में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अब एक बात बताइए, BRS कौन बनाता है? छोटे छोटे कुछ क्वेश्चन है। BRS प्रिपेयर्ड बाय कौन बनाता है, मतलब क्या हुआ, बिजनेस बनाएगा या बैंक बनाएगा? बिजनेस को मैं कस्टमर बोल सकता हूं, जैसे एक्सेल कस्टमर है एसबीआई का, तो एक्सेल BRS बनाता है कि बैंक बनाएगा? BRS हमेशा कौन बनाता है? कस्टमर। और कस्टमर का मतलब यहां पे किससे? बिजनेस एंटिटी, जिसको बोलते हैं एंटिटी, एक्सेल बनाएगा, कभी भी बैंक BRS नहीं बनाता। अगला सवाल, BRS when prepared बनता कब है? क्वेश्चन है आपसे, BRS बनता कब है? पंद्रह दिन में बनता है, हर महीने बनता है, हर तीन तीन महीने में बनता है, हर छह छह महीने में बनता है, या साल में एक बार बनता है? क्या होगा आंसर? BRS कब बनता है? एनी टाइम, एनी डे बोल सकता हूं मैं, एनी डे। हमारी इच्छा, हम जब चाहे तब BRS बना सकते हैं। अरे BRS का मतलब क्या हो गया? कैश बुक को पासबुक से मिलाना, कैश बुक को पासबुक से मिलाना, मेरी जब इच्छा मैं मिला सकता हूं। कैसे? मान लो मेरे बहुत ट्रांजेक्शन होते हैं, तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं हर दस दस दिन का भी BRS बना सकता हूं। मैं क्या करता हूं, हर दस दिन में मेरा सिस्टम है कि महीने में तीन बार बैंक मिलाऊँगा, तीन बार बैंक मिलाऊँगा। तो सोचिए मैं दस तारीख, बीस तारीख, तीस तारीख फिक्स कर दिया मैंने। अप्रैल में दस तारीख को मैं BRS बनाना मतलब क्या हो गया, मेरी बुक में एंट्री हो गई एक तारीख से लेकर दस तारीख तक। पासबुक में भी एक से दस तारीख तक मैं एंट्री करा के ले आऊँगा और दोनों को मिलाऊँगा, और जो डिफरेंस है उसको कहां पे लिख दूँगा, BRS में।
मतलब BRS ऐसा मत सोचना हर महीने बनता है या साल के आखिरी में बनता है। BRS कभी भी बना सकते हो, कभी भी, जब हमारी इच्छा। तो अब एग्जाम में जो क्वेश्चन या जो अपने को जो क्वेश्चन दिया रहेंगे ना, वो एक पर्टिकुलर पीरियड का दिया रहेगा कि इस पीरियड में इसमें ये ट्रांजेक्शन हुआ, इसमें ये हुआ, BRS बनाओ, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में हम लोग नॉर्मली महीने में एक BRS तो बनाते ही हैं, लेकिन कंपलसरी नहीं है। आप तीन महीने में एक बार BRS बना लो तो भी चलेगा, अरे साल भर में एक बार बना लो तो भी चलेगा। लेकिन क्या लगता है BRS बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए? कुछ फायदे हैं क्या? बहुत बड़े फायदे हैं। देखो, BRS बनाने से कई सारी गलतियां हमको मालूम चलती है जो हमने एंट्री नहीं बनाई क्योंकि हमको जानकारी नहीं थी, हमारे इनकम एक्सपेंस है पर हमको ही नहीं पता था क्योंकि वो पैसे बैंक में आ गए या बैंक से निकल गए। अच्छा, कई बार क्या होता है मालूम है आपको, कई बार ना बैंक भी तो गलती करता है। मान लीजिए मैंने किसी को चेक दिया नहीं और बैंक ने मेरे अकाउंट से पैसा निकाल लिया, आपको पता कैसे चलेगा? क्या बैंक भगवान है क्या? नहीं, अरे बैंक में भी तो एम्प्लॉई है, उन, उनकी भी तो गलतियां होती है, वो भी तो घपले करते हैं। तो क्या होता है, हम अगर टाइम टू टाइम मिलाते रहेंगे ना तो हम पूछ सकते हैं अरे दस लाख रुपए हमने दिया नहीं, आपने हमारे अकाउंट को कैसे डेबिट किया, हमारे अकाउंट से पैसे कैसे निकले, तो बैंक वाला उसको ठीक करेगा। तो इसलिए BRS बनाते रहना चाहिए। ओके, तो ये हो गया। और अब दोस्तों मैं आ रहा हूं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैंने कॉन्सेप्चुअली आपको लगभग चीजें क्लियर कर दी, थोड़ी बातें और जो बची होगी ना ये साथ साथ में मैं बताते रहूंगा। अब हम लोग बात करते हैं how to prepare, how to prepare BRS, how कैसे बनाए BRS। अब सबसे बड़ी समस्या मेरे सामने यही होती है, कैसे बनाए BRS को लेकर। दोस्तों हर स्टूडेंट अलग-अलग तरीके से पढ़ के आता है, हर स्टूडेंट, है ना, और हर स्टूडेंट को अपना मेथड इजी लगता है नेचुरली, क्योंकि साल भर तक घिसा है उस तरीके से, तो एक उसका माइंड सेट बन जाता है, तो उसको वो इजी लगता है। क्या-क्या होता है देखो, आ, कुछ लोग प्लस माइनस सिस्टम से बनाते हैं, कुछ लोग हैंड मूवमेंट के द्वारा बनाते हैं, ऐसा ऐसा करते ये बड़ा ये कम ये छोटा ये बड़ा, इसको बढ़ा दो, प्लस कर दो, माइनस कर दो, ठीक है, हैंड मूवमेंट के द्वारा बनाना। कुछ लोग डेबिट क्रेडिट के सिस्टम के द्वारा बनाते हैं, मेरे को पूरे सिस्टम मालूम है, ठीक है, डेबिट क्रेडिट के सिस्टम से बनाते हैं कि किसी बुक में क्रेडिट हो गया तो डेबिट में डाल दो, किसी बुक में डेबिट हो गया तो क्रेडिट में डाल दो, ठीक है। और अदर मेथड, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसको बनाने के, है ना, अदर, अदर मेथड। तो मन में आप क्या सोच रहे हो, कोई भी तरीके से आप सोचो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। नेचुरली आपका जिसमें कंफर्टेबल है आप उससे बिल्कुल जा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बस एक ही चीज आपके दिमाग में होना चाहिए, आपका जो भी मेथड है, पहले तो कोशिश करना कि मैं जो मेथड बता रहा हूं उसको अडॉप्ट कर लेना, क्योंकि मेरे को सारे मेथड मालूम है, उसके बाद मैं आपको ये मेथड बता रहा हूं, इसका मतलब कुछ तो इसके पीछे रीजन होगा, ताकि आपसे गलतियां नहीं हो, कुछ इजी लगे आपको, कुछ तो रीजन होगा। लेकिन मतलब मेथड मेरे को सब मालूम है, पर मैं आपको ये बोलना चाहता हूं कि आप मेथड कोई भी लगाइए, लेकिन जो प्रेजेंटेशन जो मैं बताने वाला हूं वो होना चाहिए। ये वाला जो प्रेजेंटेशन है ना, डेबिट क्रेडिट वाला, ये अलाउड ही नहीं है। मतलब कुछ ही ऐसी है जो ये प्लस माइनस वाला भी जो है ना, ये भी अपनी इंस्टीट्यूट नहीं देती। तो आपको बनाना कैसे है ये मैं तरीका बताऊंगा, उस तरीके को फॉलो करना। मन में आपको जो सोचना है सोचो, बस ये ध्यान आना चाहिए कि प्लस वाला आपके हिसाब से भी प्लस होना चाहिए, माइनस वाला आपके हिसाब से भी माइनस होना चाहिए, आंसर मेरा और आपका सेम आना चाहिए। लेकिन अब मैं तरीका क्या बताने वाला हूं सुनिएगा, और मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस तरीके को अडॉप्ट कर लो, बहुत ही इजी है। क्या बोलो मैं, बहुत ही इजी है। चलिए हम स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए एक बार मैं वापस से, अब मैं, अ, शुरुआत कर रहा हूं, एक चीज को वापस से लिखूंगा मैं। ये है अपनी कैश बुक का बैंक कॉलम, बैंक कॉलम, इधर हमारी पासबुक। अब मैं शॉर्ट में लिखूंगा पीबी मतलब पासबुक, ठीक है। आपको मालूम है ये डेबिट है कैश बुक का, ये क्रेडिट है, पासबुक में भी डेबिट है और पासबुक में भी क्रेडिट है। अब जो मैं बातें आपको बोल रहा हूं ये कृपया करके दिमाग में छाप लेवें, और ऐसी कोई मैं नई बात नहीं कर रहा हूं। मैं अभी आपको चार बार तो अभी बता चुका हूं, अभी इस लेक्चर में। एक बार बोलना मेरे साथ साथ, बोलना मतलब ऐसा भले आप मेरे से दूर हैं लेकिन ऐसा मानिए मैं आपके साथ में हूं, आपके सामने बैठा हूं, ठीक है। बोलिए, बोलना है। ब-, ब-, मैं जब जब कुछ, जब आप बोलोगे ना तो आपके अंदर एनर्जी लेवल आएगा। कई लोग क्या करते हैं, एकदम चुपचाप बनाते रहते हैं, बनाते रहते हैं, ऐसा करके बैठे रहते हैं। नहीं, घर पे होने से क्या हो गया दोस्तों, एग्जाम तो देना है ना आपको, और एग्जाम में पास होना है तो उसके लिए हमेशा एक्टिव रहिए। और एक्टिव रहने का तरीका क्या है, बनाते रहिए, लिखते रहिए, जो मैं बोल रहा हूँ उसको सुनते रहिए, बनाते जाइए, लिखते जाइए, ठीक है। हाँ, और जब मैं बोलता हूँ तो बोलिए, मेरे साथ साथ बोलिए, ठीक है। घर वालों को भी लगना चाहिए कि नहीं भाई पढ़ रहे हैं। हाँ चलिए बोलिए। कैश बुक में हम लोग जो कैश बुक की जो बिजनेस बिजनेस के बुक में रहती है, हमारे बुक में डेबिट का मतलब क्या होता है, डिपॉजिट, हम जब भी पैसा बैंक में जमा करते हैं तो हम लोग किस साइड लिखते हैं? डेबिट साइड। और हम जब भी पैसा निकालते हैं तो हम लोग किस साइड लिखते हैं? क्रेडिट साइड। तो ये एकदम पक्का दिमाग में बैठा लो। कैश बुक के डेबिट का मतलब है जमा हो रहा है पैसा, कैश बुक में क्रेडिट का मतलब है पैसा निकल रहा है। हमारा पैसा बैंक में जमा होगा हम लोग डेबिट साइड लिखेंगे, हमारा पैसा बैंक से निकलेगा हम लोग क्रेडिट साइड लिखेंगे। दिमाग में बैठा लो, ठीक है। मैं जो रूल बनाने वाला हूँ ना वो डेबिट क्रेडिट वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं। पासबुक में उल्टा होगा, जब हम पैसा जमा करेंगे ना तो बैंक वाला हमको क्रेडिट करता है। हम जब हम पैसा बैंक में जमा करेंगे ना तो पासबुक में कहां पर आएगा? हमारे क्रेडिट में आएगा। और जब हम पैसा विड्रॉ करेंगे तो पासबुक में हमारे किस साइड आएगा? डेबिट साइड, विड्रॉ। ओके, ये सिंपल सा रूल है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई मतलब कुछ भी टफ नहीं है सर, आपको मेरे को सबको मालूम है यही होता है। लेकिन ये दिमाग में छाप लो, मतलब स्पीड से सोचना, स्पीड से। मैं आगे डेबिट क्रेडिट बोलूंगा तो ज्यादा मत सोचना, स्पीड से। तो पहले दिमाग में गहराई में उतार लो, दिमाग के एकदम अंतरात्मा में उतार लो कि आपको दिखना चाहिए कैश बुक के डेबिट मतलब डिपॉजिट, कैश बुक के क्रेडिट का मतलब withdraw, passbook passbook passbook, debit का मतलब विड्रॉ, क्रेडिट का मतलब डिपॉजिट। ओके, याद हो गया? चलिए सर, अब मेरा रूल क्या है? आ, पहले तो मैं ना लॉजिक से एक बार बता देता हूं आपको, एक लॉजिक से मैं आपको बताता हूं और क्वेश्चन कैसे आएंगे वो समझिएगा। क्वेश्चन कैसे आने वाले हैं? क्वेश्चन आने वाला है, आपको मालूम है कि BRS का मतलब क्या हो गया, ये दोनों बुक के बैलेंस को आपस में मिलाना। तो कोई भी एक बुक का बैलेंस आपको दिया रहेगा और दूसरे बुक के बैलेंस तक आपको पहुंचना है। तो मान लीजिए, मान लीजिए क्वेश्चन, या चलो एक काम करते हैं, क्या मैं क्वेश्चन आपको प्रैक्टिकली सॉल्व करा देता हूं और मैं दोनों लॉजिक से सिखाऊंगा आपको ना, मतलब लॉजिकल मैनर क्या होना चाहिए और तेजी से काम करने का तरीका क्या होना चाहिए। चलो सीधा प्रैक्टिकल करते हैं ना, ज्यादा अच्छा रहेगा। स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल से। पेज नंबर निकालिएगा, पेज नंबर 82, सॉरी आपकी बुक में पेज नंबर को छोड़िए, क्वेश्चन नंबर 2 निकालिए क्लास वर्क में, थ्योरेटिकल छोड़िए, ये सब थ्योरी को छोड़िए, बाद में बात करेंगे। हाँ सर, ये क्वेश्चन नंबर 2 निकालिए, class work, class work question number 2। <clears throat> Start करते हैं। क्वेश्चन में क्या, देखो ये आपको मालूम चलेगा कि कैसे बनता है BRS, और जो कॉमर्स वाले उनको ऑलरेडी मालूम है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन मैं वापस से क्या रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मैं जो मेथड बताने वाला हूँ ना वो एकदम ईजीएस्ट सिंपलेस्ट मेथड है, तो अगर आप हो सके तो मेरे मेथड के हिसाब से आप चलिएगा, आपको ज्यादा ईजी लगेगा। चलो पढ़ता हूं मैं। From the following particular prepare a BRS for Jindal Outset Limited. कौन BRS बना रहे हैं? जिंदल आउटसेट लिमिटेड। ये एक बिजनेस है, एंटिटी है, ये BRS बनाने वाला है, ठीक है। कब का बना रहे हैं ऐसा कुछ दिया नहीं है, नहीं तो नॉर्मली डेट भी दिया रहता है कि इस डेट का बना रहे हैं, नहीं दिया तो कोई बात नहीं, ठीक है। अब देखो क्या लिखा है, balance as per cash book कितना दिया, टू लाख फोर्टी थाउजेंड, आराम से।
कोई भी BRS की शुरुआत जो होती है ना, वो कोई ना कोई एक बुक के बैलेंस से होती है और वो क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा। जैसे इस क्वेश्चन, दो ही बुक होती है, कौन कौन सी बोलिए, एक होती है कैश बुक और एक होती है पासबुक। और पासबुक का एक नाम और क्या होता है, bank statement, bank statement, okay. हाँ, तो मैंने क्या बोला, हर BRS की शुरुआत एक बुक से होगी। तो ये किससे शुरुआत होती है, balance as per cash book, मतलब आपको कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है। अब एक प्रॉब्लम है यहाँ पे, एक प्रॉब्लम है सर, ये देखो केवल क्या लिखा है, बैलेंस दिया है। आपको मालूम है ना कैश बुक में तो जो बैंक का, बैंक का बैलेंस है, कैश बुक है, लेकिन बैंक कॉलम की बात हो रही है नेचुरली। बैंक का तो डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, बैंक का तो क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। कुछ नहीं दिया है तो क्या करें, ये आपके नोट्स में आना चाहिए। ये चलो मैं लिखता हूं, if balance as per cash book और balance as per passbook is given, ये, ये आपके नोट्स में आना चाहिए ना। कई बार क्वेश्चन में बैलेंस नहीं दिया रहेगा, साइलेंट है, केवल क्या बोल दिया, कैश बुक का बैलेंस है, या क्या बोलेगा, पासबुक का बैलेंस है, ठीक है, दोनों में कोई एक दे दिया, तो इसका मतलब हमेशा अज्यूम करना है आपको, अज्यूम एज फेवरेबल बैलेंस। और फेवरेबल बैलेंस का मतलब क्या होता है, डिपॉजिट। हमेशा ये मानिए कि बैलेंस फेवरेबल है। अपन बोलते हैं ना मेरा बैंक में बैलेंस है, भले मैं नहीं बोल रहा हूं कि मेरा बैंक में डेबिट बैलेंस है, पर बैंक में बैलेंस है मतलब मेरा पैसा जमा है। तो कभी भी बैंक बैलेंस केवल दे दिया ना कि बैलेंस है, तो ये मानना पड़ेगा कि हमारा पैसा बैंक में जमा है, फेवरेबल बैलेंस, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में आ रहा हूं वापस से। हाँ, तो BRS की शुरुआत किससे करनी है आपको, कैश बुक। देखो BRS बनाते कैसे, मैं बना रहा हूं ना, चलो क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन टू, हमेशा आपको ये करना चाहिए, नंबर आप डाल लेना सॉल्यूशन टू, तो बाजू में क्या करना, पेज नंबर डाल दो अपनी बुक का। चलिए स्टार्ट करते हैं, हेडिंग डालेंगे BRS एज ऑन डेट लिखते हैं यहाँ पे, पर इसमें डेट नहीं है तो ब्लैंक छोड़ दो। ऑफ क्या नाम दिया है, जिंदल, जिंदल आउसेट लिमिटेड, ये लिख के अंडरलाइन कर लो। अब मैं ये बताना चाहता हूं कि एग्जाम में जब BRS आएगा तो आपको कॉलम्स कैसे बनाने हैं, बस दो ही कॉलम बनाने हैं, दो ही कॉलम बनाने हैं। एक कॉलम बनाइएगा पर्टिकुलर्स का और एक कॉलम बनाना है आपको अमाउंट का।
कुछ कुछ थ्योरेटिकल बातें मैं आपको बीच बीच में करते रहूँगा, ठीक है, पर अभी अब BRS बनता कैसे ये हम लोग बात करें तो आ, दो कॉलम बनाने BRS में आपको, एक पर्टिकुलर का और दूसरा अमाउंट का। BRS की शुरुआत कैसे होती है? किसी न किसी एक बुक के बैलेंस से। तो ये क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा, जैसे इस क्वेश्चन में किसका बैलेंस दिया है? कैश बुक का। अच्छा, कैश बुक का बैलेंस केवल दिया है, इसका मतलब क्या होता है? डिपॉजिट, और डिपॉजिट का मतलब होता है डेबिट बैलेंस। तो लिखते हैं debit balance as per cash book. ये BRS की एक बुक से शुरुआत हो गई। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो जो दोनों बुक में जो डिफरेंस के रीजन आपको दिए रहेंगे उनको प्लस माइनस करके हम कौन सी बुक में पहुँचेंगे? पासबुक। कैश बुक से शुरुआत कर रहे हैं और पहुँचेंगे किसमें? पासबुक में। बैलेंस कितना दिया देखिए आप, two lakh forty thousand, two lakh forty thousand है ना, तो ये लिखते हैं टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ये मैंने लिख दिया अमाउंट के कॉलम में टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ज्यादा कॉलम नहीं बनाना है, केवल दो ही कॉलम बनाना है, एक पर्टिकुलर का एक अमाउंट का, ठीक है। ये जो मैं बोल रहा हूँ ये कंपलसरी है, आपका मेथड कुछ भी चले पर आपको दो ही कॉलम बनाना है, एक पर्टिकुलर और दूसरा अमाउंट। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, BRS बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये देखिए ये आपको क्या दिया है, second number, third number, fourth number, fifth number. ये जो अगले चार पॉइंट है ना, ये, ये डिफरेंस भी है मतलब। और आपको आखिरी में क्या बोला देखो आप, calculate balance as per passbook. Cash book से हमने स्टार्ट किया तो कौन सा बुक का बैलेंस निकलना चाहिए, पासबुक का। तो आपको पासबुक का बैलेंस निकालना है, तो आपको ना ये, ये डिफरेंस है, मतलब ये चार ऐसे ट्रांजेक्शन है जो एक बुक में रिकॉर्ड हो गया दूसरे बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ, इसकी वजह से डिफरेंस आया होगा। तो इनको अपन प्लस माइनस करके क्या बनाएँगे, निकालेंगे पासबुक का बैलेंस क्या है। ओके, चलिए अब एक ही समस्या है कि प्लस और माइनस कैसे किया जाए। जैसे स्टार्ट करते हैं, point number two, cheque issued but not presented in the bank amounting to rupees one lakh thirty six thousand. हमने चेक इशू किया, हमने चेक इशू कर दिया, पर ये, ये जो चेक है ये बैंक में अभी तक प्रेजेंट नहीं हुआ। हमने चेक इशू कर दिया पर ये चेक बैंक में प्रेजेंट नहीं हुआ। ठीक है, अब मैं पूरा एक बार एनालिसिस करके आपको समझा रहा हूं। अपन लोग कौन सी बुक से स्टार्ट करें, कैश बुक से। ये देखिए कैश बुक से हम स्टार्ट करें। पहले तो ना मैं आपको एक लॉजिक के द्वारा बना रहा हूं। पहले मैं किसके द्वारा बना रहा हूं, लॉजिक्स के द्वारा, कि जो सही मायने में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को जो सोचना चाहिए, सीए को। लेकिन उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं लॉजिक्स को किनारे कर दूँगा, मैं तेजी से कैसे बनना चाहिए BRS, मैं उसके ऊपर आ जाऊँगा। ठीक है, तो पहला मैं लॉजिक से बता रहा हूं आपको। देखिए आप किससे BRS की शुरुआत करें, कैश बुक से।
आपको जाना कहाँ है? पासबुक तक जाना है। कैश बुक से शुरू करके आपको निकालना क्या है? पासबुक का बैलेंस निकालना ना। कैश बुक का बैलेंस दो लाख चालीस हजार है, पासबुक का बैलेंस क्या है? तो जहाँ जाना है उसको देखो। अरे अपने को जहाँ जाना रहता है उधर देखते ना अपन। आपको जिसके जैसा बनना है आप उसको फॉलो करते हो ना, आपको जिसके जैसा बनना है उसको फॉलो करते हो ना आप। वो जैसा कर रहा है आप भी करोगे, वो आगे बढ़ेगा आप भी आगे बढ़ोगे, या वो भी वो काम करेगा आप भी करोगे, वो नहीं करता आप भी नहीं करोगे, ऐसा ही तो होगा। तो एक सिंपल रूल ये है, लॉजिकल व्यू ये है कि अब जब आप प्लस माइनस करने वाले हो ना यहाँ पे, अब हम सब प्लस माइनस करने वाले हैं, तो आपको ये देखना चाहिए कि पासबुक की तरफ देखो, जहाँ जाना है उसकी तरफ देखो। आपको कैश बुक से कहाँ जाना है? पासबुक। तो आपका ध्यान पासबुक की तरफ होना चाहिए। जिन ट्रांजैक्शन की वजह से, जिन ट्रांजैक्शन की वजह से पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है तो आप भी प्लस कर दो, तभी तो वहाँ तक पहुँच पाओगे। और अगर किसी ट्रांजैक्शन की वजह से पासबुक का बैलेंस कम है तो आपको भी क्या करना है? माइनस करना है। मतलब वापस से देखो, ये मैं लॉजिकल व्यू बता रहा हूँ, फिर मैं व्यू को बदल दूँगा। पहले एक बार लॉजिकल व्यू बता देता हूँ कि आपको क्या होता क्या। देखो आप, आपको ये देखना है कि जो डिफरेंस की जो वजह है ना, उस डिफरेंस की वजह से पासबुक का बैलेंस अगर बढ़ा हुआ है तो आप भी बढ़ाओगे तभी तो बढ़ेगा, और अगर पासबुक का बैलेंस कम है तो माइनस कर दो, तो अपने आप वहाँ तक पहुँच जाओगे। ठीक है, चलो इसका मतलब क्या हुआ, देखो एक काम कर रहा हूँ मैं ना, देखिए मैं एक क्वेश्चन में आता हूँ, पर मैं एक काम कर रहा हूँ। ये है मेरा कैश बुक, ये है मेरा पासबुक। देखिए शुरुआत में मैं थोड़ा सा टाइम इसके ऊपर दे रहा हूँ ताकि हर कोई एट पार आ जाए, जिसको नहीं आता उसको भी क्लियर हो जाए। उसके बाद तो बड़ी स्पीड से चलेगा। एक बार बेसिक्स मैं क्लियर करना चाहता हूं आपके। आ, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, मान लीजिए मैंने दो लाख रुपए जमा किया था, तो ये दो लाख रुपए डेबिट में आ गया मेरी बुक में, और क्रेडिट में मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड एक एंट्री मैंने पास किया, थर्टी थाउजेंड एक एंट्री पास किया, और मेरा बैलेंस दिख रहा है एक लाख बीस हजार रुपए। ये कैश बुक का बैलेंस दिख रहा है। एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूं लॉजिक डेवलप करने के लिए। पासबुक जब मैंने देखा ना, तो पासबुक में दो लाख रुपए की एक एंट्री थी, मतलब मैंने जो डेबिट किया पासबुक में क्रेडिट हुआ, दोनों ने एंट्री कर दी। इसके बाद पासबुक के डेबिट में पचास हजार रुपए था, तीस हजार रुपए की एंट्री पासबुक में नहीं है, मतलब एंट्री नहीं बनी है, तो पासबुक का बैलेंस कितना आ रहा है, एक लाख पचास हजार।
छोटा सा एक BRS बनाते हैं, ठीक है। तो दोनों बुक में डिफरेंस आ गया। अब मान लीजिए मैं कैश बुक से स्टार्ट कर रहा हूं, समझना, तो मैंने लिखा यहाँ पे कैश बुक, या अगर बात करते हैं BRS कैसे बनेगा, देखो debit balance as per cash book कितना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। कैश बुक का डेबिट बैलेंस है एक लाख बीस हजार, ओके। और अब मैं देखता हूं कि, अ, डिफरेंस किसकी वजह से आ रहा है। देखो आप, ये तीस हजार रुपए की जो एंट्री है ना, ये हमने कर दी है और बैंक ने नहीं की। अच्छा, ये हमारा क्रेडिट साइड है, इसका मतलब क्या हुआ, ये मैंने चेक दिए होंगे लोगों को, ये मैंने पेमेंट किए होंगे, चेक, चेक मैंने इशू किए होंगे, पेमेंट या इसको मैं क्या बोलूंगा, इशू। तो क्या हुआ होगा सोचो ना आप, ये तीस हजार का डिफरेंस क्यों आ रहा है? मैंने किसी को चेक दे दिया लेकिन वो चेक बैंक में प्रेजेंट नहीं हुआ, सामने वाला बैंक में गया ही नहीं, तो पैसे निकले नहीं मेरे अकाउंट से, इसी वजह से डिफरेंस आ रहा है ना। तो अब मेरे को, मैंने क्या बोला आपको, हम BRS की शुरुआत किससे करें, कैश बुक। लेकिन मेरे को जाना कहाँ है, मेरे को जाना है पासबुक तरफ, मुझे जाना कहाँ है, पासबुक। तो मैं क्या देखूंगा, मेरा ध्यान रहेगा पासबुक, मतलब इस एंट्री की वजह से ये जो डिफरेंस है ना, उसकी वजह से अगर पासबुक का, पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है तो मैं प्लस करूंगा, कम होगा तो माइनस करूंगा, ठीक है। अब जरा सोचिए मेरे को, <clears throat> ये जो तीस हजार है, तीस हजार की एंट्री मैंने तो पास कर दी, ठीक है, मैंने पास कर दी मतलब क्या हो गया, मेरी बुक में तो बैलेंस कम हो गया, मैंने इशू की एंट्री कर दी ना, मेरे बुक में कम हो गया, लेकिन क्या पासबुक में बैलेंस कम हुआ है क्या? नहीं हुआ है। <clears throat> पासबुक में अगर एंट्री होती <clears throat> तो कम होता ना, पासबुक में एंट्री नहीं मतलब क्या हुआ, पासबुक का बैलेंस कम नहीं है, मतलब पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, क्योंकि तीस हजार की एंट्री डेबिट में नहीं हुई है, तो इसकी वजह बैंक से पैसा नहीं निकला ना, तो पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, तो बढ़ा हुआ है तो इसको मैं क्या करूंगा, प्लस करूंगा तीस हजार रुपए, तो अपने आप कितना जाएगा, एक लाख पचास हजार, ये आ गया पासबुक का बैलेंस। मतलब सही मायने में क्या होता है, हम लोग ये देखते हैं कि जो भी डिफरेंस की वजह है, जैसे यहाँ पे तीस हजार रुपए का डिफरेंस है, इसकी वजह से पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है कि कम है। जैसे इस केस में क्या होगा, इसकी वजह से ना अगर ये पैसा निकलता तो पासबुक का बैलेंस कम हो जाता, पर निकला नहीं, मतलब पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, तो आप भी बढ़ा दो, यहाँ पे प्लस कर दो, तो प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक लाख पचास हजार। या अगर हैंड मूवमेंट के थ्रू कैसे बोलते हैं इसको, ये देखिए ये तीस हजार रुपए ना, ये है अपनी कैश बुक और ये अपनी पासबुक मान लो, है ना, ये कैश बुक और ये है पासबुक। तो तीस हजार की एंट्री कैश बुक में हो गई, तो कैश बुक में हो गई मतलब क्या हुआ, कैश बुक का बैलेंस कम हो गया क्योंकि पैसा निकल गया, हमारी कैश बुक का बैलेंस कम हो गया, लेकिन पासबुक का बैलेंस देखो क्या है, बढ़ा है, ज्यादा है ना, ये दोनों एक इक्वल है। अभी कैश बुक तीस हजार रुपए जो है उससे बैलेंस कम हो गया, लेकिन पासबुक का कम नहीं हुआ, मतलब पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, तो इसलिए इसको क्या करना पड़ेगा, प्लस। तो जैसे ही प्लस कर दिए तो कितना आ गया, एक लाख पचास हजार, ये आ गया सर। ये देखिए पासबुक का बैलेंस कितना है, एक लाख पचास हजार, ये टैली हो गया।
इस तरीके से आपको बनाना होता है BRS. तो ये जो तरीका होता है ना, ये एक्चुअल में लॉजिकल है, लेकिन मैं उसको एक दूसरे तरीके से आपको बताऊंगा। चलो <clears throat> अब हम लोग वन बाय वन करते हैं। क्या हुआ देखो आप, चेक इशू किया लेकिन बैंक में प्रेजेंट नहीं हुआ, तो सोचना क्या हुआ होगा। हम ये, ये हमारी कैश बुक है, ये हमारा पासबुक है, ये कौन सी है? कैश बुक, ये कौन सी है? पासबुक। तो क्या हुआ होगा, सोचो चेक इशू किया, तो चेक इशू किया तो किसी बुक में एंट्री होती पहले? कैश बुक में। तो अगर हम चेक देंगे किसी को तो कैश बुक का बैलेंस क्या हो गया? कम, लेकिन पासबुक का बैलेंस क्या है? बढ़ा हुआ है। देखो आप, कम नहीं हुआ ना, मतलब पासबुक का बैलेंस बढ़ा हुआ है, तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा? प्लस। हमको हर ट्रांजेक्शन किसके हिसाब से देखना है इस क्वेश्चन में? पासबुक के हिसाब से, तो इसलिए मैं इसको क्या करूंगा? ऐड। तो लिखिएगा प्लस, और नरेशन लिखते हैं एक्चुअली यहाँ पे, ये क्या हो रहा है, जो भी हो रहा है लिख दो, cheque issued but not presented. कितना अमाउंट है? 1,36,000। <clears throat> ये हो गया प्लस। इसके बाद आगे ट्रांजैक्शन बढ़ते हैं, नेक्स्ट, थोड़ा सा तेजी से लिखिएगा, cheque issued but not presented. आगे बढ़ते हैं, अगला point, cheque deposited in bank but not yet cleared. Cheque हमने जमा किया लेकिन क्लियर नहीं हुआ। क्लियर नहीं हुआ मतलब क्या होता है? इस क्लियर नहीं हुआ मतलब क्या हुआ? नॉट कलेक्टेड। जिसको भी लिखना है लिख लीजिएगा। चेक क्लियर नहीं हुआ मतलब कलेक्ट नहीं हुआ। क्या हुआ होगा? हमने चेक बैंक को दे दिया कि जाओ पैसा लेके आओ, लेकिन बैंक को अभी तक पैसा नहीं मिला। अगेन सोचिएगा, ये एंट्री कहाँ हो गई? कैश बुक में हो गई। हमने पैसा बैंक में जमा कर दिया, तो जमा करेंगे तो कैश बुक का बैलेंस बढ़ गया, कैश बुक का बैलेंस बढ़ गया, लेकिन देखो पासबुक वहीं की वहीं है, पैसा बैंक में आया नहीं, मतलब पासबुक का बैलेंस क्या है? कम है। देख सकते हो आप, कम है ना, तो इसलिए क्या करेंगे? माइनस। पासबुक को देखना है आपको, minus cheque deposited but not collected. Amount कितना दिया है? 90,000। माइनस जब भी होगा ना तो किसमें करना? ब्रैकेट में लिखना, एक हैबिट डालना। माइनस का मतलब किसमें लिखना आपको? ब्रैकेट में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Bank charge 300 rupees, bank ने हमारे ऊपर 300 रुपए का चार्ज लिया। अगेन ये अपनी कैश बुक है, ये अपनी पासबुक है। बैंक ने चार्ज लिया तो एंट्री कहां हुई होगी बताइए? पासबुक में। कहां हुई होगी? पासबुक में। अच्छा, बैंक चार्ज लेगा तो पासबुक में हमारा बैलेंस बढ़ गया होगा, कम हो गया होगा? कम हो गया होगा। पासबुक में बैलेंस कम हो गया क्योंकि बैंक ने पैसा निकाल लिया, तो हमारी बुक में जो पासबुक है ना उसमें बैलेंस क्या हो गया? कम। और अपने को पासबुक ही देखना है हर ट्रांजेक्शन में अपने को, क्योंकि अपने को पहुंचना क्या है? पासबुक तक। तो पासबुक का बैलेंस कम है तो मैं क्या करूंगा? कम कर दूंगा, सिंपल। लिखता हूं मैं minus बैंक चार्ज 300, माइनस है तो किसमें लिखेंगे, ब्रैकेट में। ओके, बैंक चार्ज 300। इसके बाद आखिरी point, interest credited by bank rupees 1250। देखो क्या लिखा है, बैंक ने इंटरेस्ट को क्रेडिट किया हमारे अकाउंट में। बैंक ने क्रेडिट किया का मतलब क्या हुआ, ये किसकी बात कर रहा है, देखो पासबुक, ये देखिए बैंक ने मतलब पासबुक ने, क्रेडिट क्या मतलब क्या हुआ, पैसा जमा किया, क्रेडिट का मतलब क्या हुआ, जमा हुआ। देखिए अगेन ये कैश बुक ये पासबुक, अगर पासबुक में हमारे अकाउंट में पैसा जमा होगा तो पासबुक में हमारा बैलेंस बढ़ जाएगा, तो पासबुक का बैलेंस बढ़ गया तो क्या करना है, प्लस करना है। पासबुक की तरफ देखो हर बार इस क्वेश्चन में, तो ये मैं क्या करूँगा, plus interest credited by bank, कितना रुपए है, 1250, 1250। ओके, खत्म हो गए। हाँ बस अब आपको क्या करना है, प्लस माइनस करो जरा फटाफट, two lakh forty thousand plus one lakh thirty six thousand, okay, minus ninety thousand minus three hundred plus one two five zero, कितना आ गया, 1250, एक मिनट कुछ टू लाख फोर्टी थाउजेंड, हाँ कितना आ गया, two eight six, two eight six nine five zero. ये जो प्लस माइनस करने के बाद जो आता है ना वो किसका बैलेंस आ गया, पासबुक का। तो कैश बुक का डेबिट बैलेंस था तो पासबुक को हम क्या लिखेंगे, credit balance as per passbook, credit balance as per passbook. ये, ये आ गया आपका आंसर, ये क्या आ गया आपका आंसर। मतलब ध्यान रखना एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा ना तो आपको इस तरीके से बनाना है, एक बुक का बैलेंस दिया रहेगा, ये पूरे प्लस माइनस करने हैं आपको, ये तो नरेशन है पर्टिकुलर्स में जो आप लिख रहे हैं कोई बड़ा मैटर नहीं है, और ये प्लस माइनस प्लस आया तो नॉर्मल लिखना और माइनस होगा तो उसको ब्रैकेट में लिखना फिगर्स को। ओके, और ये जो आखिरी में आएगा ना ये आ जाएगा पासबुक के हिसाब से बैलेंस। तो ये तरीका होता है एक्चुअल में लॉजिकल, कि सही तरीके से अगर कोई पास अगर BRS बनाना तो उसका तरीका ये होना चाहिए कि एक बुक जिस बुक से स्टार्ट करा, जैसे इस क्वेश्चन में हमने BRS कैश बुक से स्टार्ट किया तो अदर बुक क्या है, पासबुक। तो पासबुक देखो, पासबुक का बैलेंस बढ़ाए तो प्लस करो, कम है तो माइनस कर दो। लेकिन हमको एग्जाम में क्या करना है, तेज काम करना है। क्या काम करना है, तेज काम करना है। तो अब मैं आपको इसी क्वेश्चन को जो आगे मैं हर क्वेश्चन में फॉलो करने वाला हूं उसके बड़े फायदे भी हैं, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो अब इसी क्वेश्चन को मैं एक नए तरीके से आपको बनाने वाला हूं। ओके, चलिए अब मेरा मेथड क्या है सुनिएगा ध्यान से। मेरा मेथड क्या है, Debit debit minus, debit credit plus. अगर आप BRS की स्टार्टिंग करते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम डेबिट बैलेंस, अगर आप BRS की शुरुआत करते हैं डेबिट बैलेंस से, तो किसी भी बुक में <clears throat> भाई BRS कब बना रहे हो आप, एक बुक में एंट्री हो गई दूसरे में नहीं हुई, वही तो डिफरेंस की वजह ना। तो आप डेबिट बैलेंस से स्टार्ट करें तो बस आपको फोकस करना है किस पे, आपको ये देखना है, ये देखना है कि <clears throat> जिस बुक में भी एंट्री हुई ना उस बुक में डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है। कोई भी बुक में अगर डेबिट हो गया तो माइनस कर दो, क्रेडिट हो गया तो प्लस कर दो। ये तो BRS की शुरुआती क्वेश्चन में दिया रहेगा, इसमें सोचना ही नहीं है। आपको दिमाग लगाना है इस पे कि BRS के जो डिफरेंस के जो पॉइंट है ना वो क्या दिया है, वो कोई ना कोई बुक में एंट्री हुई है, बस आप ये देखो कि कौन से बुक में एंट्री हुई है और एंट्री हुई तो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है। अगर डेबिट हुआ है तो माइनस कर देना, क्रेडिट होगा तो प्लस कर देना। नहीं समझ आया ना, नहीं आता एक बार में। अब मैं समझाता हूं, मैं इस क्वेश्चन पे स्टार्ट करता हूं, ठीक है। चलिए सर, चलिए चलिए चलिए, कम ऑन कम ऑन फास्ट, चलिए। और आज थोड़ा बहुत हो सकता है आपको मन में, किसी के मन में डाउट आ सकता है, है ना, कुछ और सकता है। तो आज फर्स्ट क्लास है, अभी करीब चार लेक्चर इसके हम लोग डिस्कस करेंगे, चार से पांच लेक्चर का है ये टॉपिक। तो आ, एक दो दिन में एकदम आप सब कंफर्टेबल हो जाएंगे, गारंटी है। जब आप ज्यादा क्वेश्चन बनाएंगे ना, तीन चार, तीन चार पांच क्वेश्चन हो जाएंगे ना, तो आप एकदम कंफर्टेबल हो जाएंगे। हड़बड़ाना मत, कई लोग पहले दिन से एकदम हड़बड़ा जाते हैं, समझिएगा। चलो, आ, ये BRS की शुरुआत किससे हो रही है, कैश बुक। मेरे को ये जो मेरा जो मेथड है, मेरा मेथड अब चालू हो रहा है, मेरे मेथड के हिसाब से आप कौन से बुक से बना रहे हो उससे कोई मतलब नहीं है, बस ये देखो कौन से बैलेंस से बना रहे हो। कैश बुक का डेबिट बैलेंस से आप BRS की शुरुआत कर रहे हो, ठीक है। ये देखिए अपन ने BRS की शुरुआत किससे की थी, कैश बुक के डेबिट बैलेंस से। अब मेरा रूल क्या है, मेरा रूल यहां पे क्या है, debit debit minus debit credit plus. मतलब इस पूरे क्वेश्चन में मैं क्या करने वाला हूं, मैं डेबिट बैलेंस से BRS की शुरुआत कर रहा हूं। क्यों ना मैं इधर लिखते भी जाऊं। देखो मैं डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक से मैं BRS की क्या कर रहा हूं, शुरुआत कर रहा हूं। तो कौन सी बुक है ये मेरे को इससे कोई मतलब नहीं है, लिखना पड़ेगा लेकिन मेरे को मतलब नहीं है BRS में प्लस माइनस करने के लिए। मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, मैं डेबिट बैलेंस से स्टार्ट कर रहा हूं और मेरे दिमाग में एक ही चीज चलने वाली है, वो ये है कि मैं एकदम हिंदी में लिख रहा हूं, यदि, यदि किसी भी बुक में, आप भी लिख देना, किसी भी बुक में डेबिट हो गया तो माइनस करो। सेकंड, यदि किसी भी बुक में, किसी भी बुक में, क्या लिख रहा हूं मैं, किसी भी बुक, चाहे कैश बुक हो पासबुक हो, कोई भी बुक में क्रेडिट हो गया, क्रेडिट हो गया तो प्लस करो। खत्म हो गया, मेरा पूरा चैप्टर खत्म हो गया, पूरा चैप्टर मेरा खत्म हो गया। क्या बोला हूं मैं, देखो आप, मैं डेबिट बैलेंस से शुरुआत कर रहा हूं ना, क्वेश्चन में दिया रहता है साफ साफ कैश बुक का बैलेंस है, मतलब डेबिट बैलेंस से मानना पड़ता है अपने को। अब मैं ये देखूंगा जो चार चार ट्रांजेक्शन दिए ना, मैं क्या देखूंगा, किसी भी बुक में, किस, चाहे कैश बुक हो पासबुक हो कुछ भी हो, मेरे को कुछ नहीं देखना है। मैं ये देखूंगा कोई बुक में तो एंट्री हुई है, जिस बुक में एंट्री हुई है उसमें ये देखूंगा कि डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है। अगर डेबिट हो गया ना तो माइनस कर दूंगा, अगर क्रेडिट हो गया तो मैं इसको प्लस कर दूंगा। ये कोई साइंटिफिक तरीका नहीं है, लेकिन ये सबसे इजी तरीका है। अरे एग्जामिनर आपके, मैंने लॉजिक वाला पहले दे दिया आपको ना, लॉजिक भी मैंने आपको बता दिया, बीच बीच में मैं लॉजिक भी दे दूंगा आपको, कोई बड़ा मैटर नहीं है, लेकिन तेज गति से काम करना ना तो इससे इजी तरीका कुछ भी नहीं है, ठीक है। हाँ तो आ, बोलते हैं ना लोहा लोहे को काटता है, वैसे डेबिट डेबिट माइनस, लोहा लोहे को काटता है, याद रखो कोड वर्ड क्या है, लोहा लोहे को काटता है, है ना। तो डेबिट डेबिट यहाँ पे काट रहा है मतलब माइनस, पर डेबिट से हम चालू करें क्रेडिट हो रहा है तो ये जुड़ जाएगा, प्लस हो जाएगा, अट्रैक्ट करेगा। डेबिट से हम चालू करें, किसी बुक में डेबिट हो गया ना तो माइनस कर दो, debit debit minus debit credit plus, तीन चार बार बोल दो, debit debit minus debit credit plus, debit debit minus debit credit plus. Okay चलिए अब हम देखते हैं। <coughs> ये मैं रखता हूं इधर कैश बुक है, ये पासबुक है, डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट। और लिखूं, इसके डेबिट का मतलब क्या होता है, डिपॉजिट, इसका मतलब होगा विड्रॉ, इसका उल्टा पासबुक के क्रेडिट का मतलब डिपॉजिट और डेबिट का मतलब विड्रॉ।
ठीक है, थोड़ा सा रफ हो गया, इसको इधर लिख देते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, ये कैश बुक, ये पासबुक, डेबिट क्रेडिट, ये पूरा दिमाग में आपका छपा रहना चाहिए। शुरू शुरू है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। डिपॉजिट इसका मतलब है पैसा, क्रेडिट का मतलब विड्रॉ, पैसा निकला। पासबुक के डेबिट का मतलब पैसा निकला, विड्रॉ, और क्रेडिट का मतलब होगा पैसा जमा। चलो स्टार्ट करो। क्या लिखा देखो आप, cheque issued but not presented in the bank. देखो क्या हुआ, चेक हमने इशू किया, चेक हमने इशू किया तो इशू हुआ पर बैंक में प्रेजेंट नहीं हुआ, तो कौन सी बुक में एंट्री हुई है, कैश बुक में एंट्री हो गई। ये देखो ये एंट्री कहां हुई है, देखो कैश बुक में, ठीक है। ये ये क्लियर आपको, चेक इशू किया तो हमने एंट्री पास कर दी होगी। हमने क्या किया होगा, हम चेक इशू करें तो क्या हुआ, हमने क्रेडिट किया होगा, हमने क्या किया होगा, क्रेडिट किया होगा। तो मैंने क्या बोला, किसी बुक में कर, अगर क्रेडिट होगा तो इसको क्या करना है, प्लस। तो ये one lakh thirty six thousand को मैं क्या करूंगा, प्लस करूंगा, खत्म। चेक कर लेना। आगे बढ़ते हैं, cheque deposited but not cleared, cheque जमा किया तो बताइए कौन से बुक में एंट्री होगी, ये भी एंट्री किस में हुई, कैश बुक में एंट्री हुई होगी। कहां पे एंट्री बोलो, कैश बुक में। अब बताइए आप जब आपने पैसा जमा किया बैंक में तो हमने कैश बुक में एंट्री किस साइड की होगी, डेबिट साइड। किस साइड की एंट्री की होगी, डेबिट साइड। ये ऐसा करते हैं, कैश बुक में क्रेडिट किया तो प्लस, हमने यहाँ पे क्या किया, कैश बुक में डेबिट किया, डेबिट डेबिट माइनस, तो ये वाला क्या हो जाएगा, माइनस। आगे बढ़ो, बैंक ने चार्ज लगाया तीन सौ रुपए, तो बैंक ने चार्ज लगाया तो एंट्री कहाँ हुई है, पासबुक में हुई है। एंट्री कहाँ हुई है, पासबुक में हुई है। कोई भी बुक में एंट्री हो, आप बताइए पासबुक में डेबिट हुआ कि क्रेडिट हुआ होगा, पासबुक में डेबिट हुआ होगा क्योंकि पैसा हमारा निकला है। तो डेबिट हुआ है किसी बुक में, तो डेबिट डेबिट मैंने क्या बोला था, माइनस, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस, ये हो जाएगा माइनस। उसके बाद bank interest credited by bank, bank ने इंटरेस्ट क्रेडिट किया, मतलब एंट्री कहां हुई है, पासबुक में, और यहां तो साफ साफ लिख दिया पासबुक ने हमको, हमको क्या किया, क्रेडिट किया। किसी भी बुक में क्रेडिट होगा तो क्रेडिट को क्या करना है, प्लस करना है, plus minus minus plus. Check कर लो, ये पहला प्लस है, दूसरा माइनस है, तीसरा माइनस है, चौथा प्लस है। आपने यही किया है क्या, चेक करो जरा। ये देखिए BRS बनाया ना, पहले को प्लस, दूसरे को माइनस, तीसरे को माइनस, चौथे को प्लस, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। मैं ये जो मेथड है ना, ये मेथड को मैं इजी क्यों बोल रहा हूँ एक बार सुन लो। ये मैं मेथड को इजी बोल रहा हूँ, इसमें कोई मतलब आप किस बुक से स्टार्ट कर रहे हो कोई मतलब नहीं है, चाहे ओवरड्राफ्ट वाले क्वेश्चन हो, चाहे डिपॉजिट वाले क्वेश्चन हो, हर क्वेश्चन में ये फॉर्मूला, ये जो मैं, मेरा जो तरीका वो काम आने वाला है आपको। इसलिए मैं बोल रहा हूँ सबसे इजीएस्ट तरीका है। केवल क्या ध्यान रखना है, आप किससे स्टार्ट कर रहे हैं, आप डेबिट बैलेंस से स्टार्ट कर रहे हो ना, तो ये भी मत देखो कि कुछ कौन से बुक से, आप डेबिट बैलेंस से स्टार्ट करोगे ना तो आपको ये देखना है किसी भी बुक में अगर डेबिट हुआ है तो माइनस करना है, किसी भी बुक में अगर क्रेडिट हुआ है तो प्लस करना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब आप एक काम कर सकते हैं, चलो आज मैं कोई होमवर्क भी नहीं देता, आज बस आप ना एक काम करो, इसी क्वेश्चन के ऊपर एक बार फोकस करो और कल जब मैं क्वेश्चन स्टार्ट करूंगा तो आपके दिमाग में ये वाला जो मेरा रूल है वो रूल आपको क्लियर होना चाहिए, जो मैंने आपको बताया कि हम लोग जो भी क्वेश्चन करेंगे वो इस मेथड के हिसाब से करेंगे। Okay, bye bye.